नमस्कार दोस्तों, MPPSC ASSISTANT REGISTRER का जो एग्ज़ाम है, अब आप सब जानते हैं कि एग्ज़ाम की डेट बढ़ चुकी है और निश्चित रूप से आप बहुत अच्छी तैयारी कर रहे होंगे सभी लोग। तो एक सीरीज़ हमने शुरू करी थी MPPSC के इस एग्ज़ाम के लिए, जिसमें 10 वीडियो ऑलरेडी हम यूट्यूब पे आपको दे चुके हैं। आज इसी क्रम में ये ग्यारहवां वीडियो है। इस वीडियो को बनाने के दो उद्देश्य हैं। इस क्रम में और भी वीडियो मिलेंगे अभी आपको, ऐसा नहीं कि यहीं जो है विराम हो रहा है। अभी आप कितना आसपास करंट से कनेक्ट हैं, सोसाइटी को कितना समझ पा रहे हैं, जिनसे एग्जाम्स में क्वेश्चन अब उठ रहे हैं। इसमें लगभग जैसे टोटल क्वेश्चंस अगर मैंने 20 लिए हैं तो उसमें से पाँच से छह क्वेश्चंस ऐसे हैं जो करंट सिनेरियो से जुड़े हुए हैं कि आप अपने आसपास से कितना अपडेट हैं। तो इन क्वेश्चंस को देखिए, अपना खुद का वैल्यूएशन करिए, क्योंकि पेपर माइनस मार्किंग वाला है। और जिन लोगों ने इससे पहले के जो 10 वीडियो नहीं देखे हैं तो इसी के साथ आपको एक लिंक नीचे मिलेगी, उससे आप वो 10 वीडियो देख सकते हैं। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सभी से अनुरोध है कि चैनल्स को सब्सक्राइब कीजिए। और <laughs> आपके कमेंट्स जो हैं वो मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, कमेंट्स ज़रूर करिए करिए जो भी आपको लगता है कि और मैं आपकी क्या हेल्प कर सकता हूँ। प्लस इसका एक कोर्स भी है, कई बच्चों ने मुझे कहा तो एक कोर्स भी अवेलेबल है, वो आप हमारी ऐप के थ्रू जो है वो ऑनलाइन परचेस कर सकते हैं या हमें कोऑर्डिनेट कर सकते हैं, वो आपकी इच्छा के ऊपर निर्भर करता है। तो अभी तो पहले तो ये देखें कि आज के इस वीडियो में हमने आपके लिए जो कंटेंट रखा है वो किस तरह का है, क्या नेचर है, और खुद का वैल्यूएशन करिए क्योंकि पेपर माइनस मार्किंग वाला है। चलिए तो शुरू करते हैं आज के क्वेश्चंस, किस तरह के प्रश्न लिए गए हैं आपके लिए। पहला क्वेश्चन हमारा हमने बजट से लिया है 2023-24 के। आपको ये देखना है कि अभी जो बजट आया है उसको आपने एजुकेशन के हिसाब से कितना पढ़ा है। फर्स्ट प्रश्न का मतलब ऑप्शन है इसमें, इसमें से हमको एक जो है वो आंसर गलत जो है उसको अलग से चुनना है। वित्त वर्ष 2023-24 की जीडीपी का 2.9% शिक्षा पर व्यय किया जाएगा, ये बिल्कुल सही है। यानी जो हमारा टोटल जीडीपी है, और ये बहुत अच्छी बात है कि लगातार जीडीपी में एजुकेशन के लिए जो है वो फंड क्या करा जा रहा है, बढ़ाया जा रहा है। यानी अब एक लाख करोड़ से ऊपर पहुंच गया है जीडीपी के अंदर फंड, तो ये तो बिल्कुल सही है आंसर। दूसरा है राष्ट्रीय शिक्षा मिशन हेतु अड़तीस हजार नौ सौ तिरपन करोड़ या thirty thousand nine fifty three crore रुपए इसका व्यय किया जाना, ये भी सही है। पीएम उच्चतर शिक्षा प्रोत्साहन योजना पर चार हजार करोड़ रुपए खर्च व्यय किए जाने का अनुमान है, ये वाला जो है वो गलत हो गया। इसका कारण ये है कि जो पीएम उच्चतर जो शिक्षा प्रोत्साहन योजना थी, मतलब जिसमें सरकार ने कहा कि भाई अगर कोई बच्चे ने ट्वेल्थ करी उसके बाद ऐसा ना हो कि फंड की कमी के कारण वो अपनी हायर एजुकेशन ना कर पाए, तो उसको स्कॉलरशिप दी जाती है, है ना। लड़के और लड़कियों को अलग अलग उसमें क्राइटेरिया है स्कॉलरशिप के, तो उस स्कॉलरशिप के लिए योजना शुरू की गई और इसमें 1554 यानी पंद्रह करोड़ रुपए का प्रोविजन है। ऐसे क्वेश्चन आते ही हैं, ये ध्यान रखिएगा। अगला है कि 2022-23 के बजट अनुमान में शिक्षा क्षेत्र पर एक लाख बारह हजार आठ सौ निन्यानवे करोड़ के व्यय किए जाने का अनुमान, ये भी सही है। और ये इसीलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये पहली बार ऐसा हो रहा है कि शिक्षा के ऊपर जो बजट है वो टेक्निकली जो है वो अगर कहा जाए एक लाख करोड़ से ऊपर चला गया। देखो 2022-23 का जो बजट था, ध्यान रखिएगा, अभी ये 23-24 का बजट, 2022-23 का जो बजट था उसमें भी एक लाख चार हजार के आस, चार हजार करोड़ के आसपास जो है वो अनुमान था। लेकिन जब वो संशोधित किया 2022-23 का बजट, तो उसमें ये वाला यानी 2022-23 में जब उसको उन्होंने रिवाइज्ड किया तो वो एक लाख करोड़ से कम हो गया, यानी 99,881 करोड़ रुपए हो गया था रिवाइज्ड करने पर। तो मतलब जैसे कहते हैं ना कि पिछले बजट में भी एक लाख करोड़ की बात थी, रिवाइज होने पर वो एक लाख करोड़ से नीचे चला गया। अब इस बार का जो बजट है उसमें तो चूंकि आपने फंड ही इतना ज्यादा कर दिया, एक लाख बारह हजार आठ सौ निन्यानवे, अपन थोड़ी देर के लिए मान लें रिवाइज भी होगा तो एक लाख करोड़ के तो ऊपर ही रहेगा। तो एक तो यही है कि पहली बार जो है वो बजट अनुमान में हमने ये लगाया कि एक लाख बारह हजार आठ सौ निन्यानवे करोड़ स्पेंड करेंगे। दूसरा जो ये जो चार हजार करोड़ लिखा है ये पीएम श्री योजना पर, देखो चार पांच क्वेश्चन हो गए। एक तो पहला तो ये हो गया बजट में 2.9%, ये एक यूनिक क्वेश्चन हो गया। राष्ट्रीय शिक्षा मिशन के लिए ये दूसरा यूनिक क्वेश्चन हो गया। चार हजार करोड़ जो गलत किया है तो ये किसके लिए, तो यहाँ लिख सकते हैं कि ये पीएम श्री जो योजना है, ठीक है, उसके लिए जो है <clears throat> ये किया गया है। दूसरा कि भाई इससे पहले क्या बजट अनुमान में कभी ऐसा हुआ है कि एक लाख करोड़ से ऊपर हमने बजट में जो है वो शिक्षा के लिए खर्च किया और नहीं किया? इससे पहले वाले में किया एक लाख चार हजार दो सौ अठहत्तर करोड़, बट वो रिवाइज्ड होकर निन्यानवे हजार आठ सौ इक्यासी करोड़ पर रह गया। इस बार हमने ये चीज इसको करी। तो इस तरह से ये याद रखना है आपको, और बाकी और कुछ आपको याद रखने की जरूरत नहीं, इसी में से कोई ना कोई क्वेश्चन आएगा आपको। चलिए अगले, मतलब देखिए जब भी कोई बजट बनता है आपको देखना है कि आपके एग्जाम का नेचर क्या है। आप जिस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं बजट में से उस चीज को सबसे पहले जो है वो ढूंढ लीजिए। जैसे आपके सिलेबस में, जैसे आप जो अभी असिस्टेंट रजिस्ट्रार का सिलेबस देख रहे हैं, आपको मालूम है उसमें रिसर्च एंड डेवलपमेंट है, तो आपको पता होना चाहिए कि यार रिसर्च एंड डेवलपमेंट के लिए आठ सौ आठ सौ जो कितना क्या बोलते हैं शायद आठ सौ चालीस करोड़, आठ सौ चालीस करोड़ रुपए का प्रोविजन है, क्योंकि रिसर्च और डेवलपमेंट आपके सिलेबस का टॉपिक है। तो अगर आपको 840 करोड़ का वो फिगर याद नहीं तो नुकसानदायक हो सकता है। ठीक है, बायोटेक्नोलॉजी रिसर्च डेवलपमेंट के लिए लगभग तेरह सौ कुछ करोड़ का प्रोविजन है। इसका अगर आपको ऐसा लग रहा है कि बजट के सर हम इतने सारे प्रोविजन कहाँ से ढूंढेंगे, तो एक मैं अभी आपको इस क्लास इसके बाद इसमें एक नीचे एक डिस्क्रिप्शन में एक ऐप का लिंक दे दूंगा, उसको आप डाउनलोड कर लेना। उसमें मैं एक सेक्शन बना दिया है मैंने असिस्टेंट रजिस्ट्रार ओल्ड पेपर का, जो भी आपको यूट्यूब पे डाले, उसमें वो बजट वाला भी मैं डाल दूँगा, तो उससे आप कम से कम वो फिगर तो धीरे धीरे करके आप याद कर ही लीजिएगा, कहीं कुछ लगेगा। तो ऐसे बहुत सारे प्रोविजंस हैं जो आपको धीरे, और समय बहुत है तो अगर आप अभी से उनको रिवाइज करेंगे तो एग्जाम तक याद रहेंगे, नहीं तो आंकड़े बहुत क्लैश होते हैं एग्जाम हॉल में, और खासकर प्रॉब्लम आपको कहाँ आएगी, माइनस मार्किंग वाले एग्जाम, ये ध्यान रखिएगा, है ना। चलिए अगला क्वेश्चन है, कॉमनवेल्थ ऑफ लर्निंग के द्वारा के द्वारा learning for sustainable development strategic plan किस वर्ष जारी किया गया, यानी किस वर्ष के लिए जारी किया गया, ठीक है, 2020 से 25, 2021 से 27, 22 से 30, यहाँ पर तो आंसर है 21 से 27। अब देखिए ये क्वेश्चन गलत कैसे होगा ये भी समझिए। जो एसडीजी है यानी सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है, उसका टारगेट है 2030। तो जब भी कोई बच्चा सस्टेनेबल डेवलपमेंट स्ट्रेटेजिक प्लान देखेगा तो उसके दिमाग में ये 2030 पहले आएगा, यानी अगर उसने इसको पढ़ा नहीं है तो वो दिमाग लगाएगा कि यार 2030 ही होगा। तो वहां अगर आपने कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं कि गलत, मतलब हमको सोचने पे भी मजबूर नहीं करते, जैसे देखा तीस, अरे इसमें क्या है, ये तो मतलब माइनस मार्किंग में भी मारे आओगे और गलत हो जाएगा। अब आपके दिमाग में आएगा कि ऐसे क्वेश्चंस कहाँ मिलेंगे, मतलब ये तो कहीं ये न्यूज़ पेपर मैगजीन्स में ज्यादा नहीं है। जो आपका सिलेबस है उससे रिलेटेड वेबसाइट्स को फॉलो करो, कभी-कभी उनको देखा करो, उस पर आदत बनाओ। हालांकि मैं तो अब धीरे-धीरे कर ही रहा हूं, लेकिन मैं आपके लिए कितना करूंगा आप भी समझ सकते हैं ना, आपको भी प्रयास करना जो है वो शुरू करना पड़ेगा। तो जैसे इसी यही वाला जो है वो देखिए, मैं स्क्रीन रोककर आपको दिखा भी देता हूँ कि कैसे कॉमनवेल्थ ऑफ लर्निंग की वेबसाइट पे ये प्लान जो है वो डाल रखा है उन्होंने। देखिए दिखा दे रहा हूँ मैं आपको। अब देखिए ये मैंने खोला है कॉमनवेल्थ ऑफ लर्निंग की वेबसाइट के ऊपर ही डला हुआ है, learning for sustainable development strategic plan जो है वो 21 से 27। तो अगर आप इस प्लान को ध्यान से देखेंगे तो ये प्लान आपको जो है वो बताने के लिए काफी, जैसे ये लिखा हुआ Commonwealth of Learning has developed strategic plan from 2021 to 2027 against the backdrop of COVID-19 pandemic with economic education, मतलब बाकी तो आप कर ही लोगे। तो इस ये आप किताबों में कहाँ मिलना है, ये आपको वहीं से, और क्वेश्चन यहीं से उठाएगा, कोई नया तो उठाएगा ही नहीं क्वेश्चन। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते देखते हैं अगला क्या क्वेश्चन है। अब अगला क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश का चर्चित अमन काचूर, ठीक है, रैगिंग केस किस वर्ष से किस वर्ष का है? 2005, 2009, 2011, 2013। तो ये है 2009 का। ये मैं समझता हूं कि भारत के इतिहास में देखो रैगिंग तो होती है, आज भी हो रही है, और रैगिंग के लिए टेक्निकली कोई कहा जाए कि कोई कानून या आईपीसी में सीआरपीसी में अलग से कोई प्रोविजन हो तो ऐसा कहीं नहीं। लेकिन जब 2009 में हिमाचल प्रदेश में ये अमन काचरू रैगिंग का मामला आया तब पहली बार जब केस दर्ज हुआ तो उसमें ये बात साफ आई कि यार आप किसी को अगर टॉर्चर कर रहे हो, परेशान कर रहे हो, तो उसमें आप जो है वो उसकी हत्या ही कर रहे हो। तो उसमें जो है वो 304 लगा था, 304 आपको मालूम होगा आईपीसी का जो सेक्शन है वो गैर इरादतन हत्या से संबंधित है, 304। और उसमें अगर कोई महिला को दहेज के लिए अगर परेशान करके करते हो तो 304 बी चला जाएगा, और नॉर्मली अगर कहा जाए उसको आप स्ट्रेस में डाल रहे हो तो 304 में अगर कहा जाए गैर इरादतन हत्या में आ जाता। तो उस समय क्या था कि जब ये मतलब 2009 में ये हिमाचल प्रदेश में टांडा में ये घटना घटी थी और रैगिंग के कारण जो है वो उनकी जब मौत हो गई अमन काचुर की, तब ये केस जब गया तो इस केस में जब मतलब जैसे एफआईआर लॉन्च होती ना, तो उसमें जैसे 304 भी लगा, 352 भी लगा, ठीक है। जैसे अगर कहा जाए कि भाई आपने कहीं आ, मतलब बहुत सारी जो है वो धाराएं होती है, अब उतनी तो मैं अभी आपको यहाँ समझा नहीं सकता। बट इसके बाद ये प्रश्न खड़ा हो गया, क्या रैगिंग के लिए कोई अगर लॉ में कोई प्रोविजन नहीं है तो क्या यूनिवर्सिटीज रूल भी नहीं बनाए यहाँ पर? तब यूजीसी ने पहली बार इस घटना के बाद रैगिंग के लिए रूल बनाने का प्रयास शुरू किया, और फिर जो है वो रैगिंग के लिए अगर कहा जाए कि रूल बने या नियम बने, और रैगिंग आज फिर उन नियमों के तहत, हालांकि मैं आपको आज भी बता दूं कि कोई रैगिंग के लिए सीधा सीधा कोई लॉ नहीं है। वो व्यक्ति जिसके साथ रैगिंग हो रही है उसके साथ जो घटना घटेगी उसके जो है वो अगर कहा जाए मिलते जुलते जो है वो आप लॉ आईपीसी के या अन्य धाराओं के जो है वो लगाओगे। जैसे अपन ने कहा ना कि अगर उसकी आप रैगिंग किसी के लिए और उसने सोसाइटी कर लिया तो हम उसमें जो है वो गैर इरादतन हत्या का भी जो है वो केस जो है वो फाइल कर सकते हैं। तो इस तरह से हम ये कह सकते हैं कि बाकायदा एंटी रैगिंग लॉ के लिए जो है वो प्रयास हुआ, और आ, कुछ चीजें तो आई 2011 में इसके लिए जो है वो एक जो है मतलब लॉ भी लाने का provision of anti ragging act भी लाया गया 2011 में। तो बहुत सारे बच्चे इसमें क्या करेंगे, 2011 भी टिक टिक कर देंगे। तो मैं आपको ये बता दूं 2011 में यानी 2009 में जब आया उसके बाद एंटी रैगिंग प्रोविजन ऑफ जो है वो रैगिंग एक्ट जो है वो लाया गया, बट उसका भी कोई असर नहीं है। आज भी आप देख रहे हो कि भारत के अंदर रैगिंग बहुत समस्या है, बच्चे सुसाइड कर लेते हैं, मेंटली स्ट्रेस में रहते हैं, ठीक है। तो अब धीरे धीरे समाज उससे बाहर निकल रहा है, अब कैसे निकलेगा वो तो देखने वाली बात है। तो इसमें दो चीजें हैं, ये ध्यान रखिएगा। पहला कि 2009 के इस केस के बाद ही पहली बार यूजीसी ने जो है वो हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस में, देखो क्योंकि स्कूल एजुकेशन में रैगिंग एक मुद्दा नहीं है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। स्कूल एजुकेशन में कभी कोई कहे कि क्या रैगिंग एक बहुत बड़ा मुद्दा है तो कभी नहीं, ठीक है। हायर एजुकेशन में ही जो है वो एक मुद्दा ये रहा और इसके ऊपर काम जो है वो हुआ। इसके लिए जो है वो कमेटी भी बनाई गई, ऐसा नहीं है। ये जो केस है ना 2009 का, इसमें एक और अनोखी बात बताऊं, इस 2009 के केस से पहले भी एक राघवन कमेटी बनी थी, ठीक है, 2007 में उसकी रिपोर्ट भी आई, लेकिन कहते हैं ना कि आ, किसी चीज को कितना आप सीरियस ले रहे हो उसके ऊपर सब कुछ जो है वो अगर कहा जाए ये डिपेंड करता है। तो ये भी एक है, हालांकि वो क्वेश्चन शायद वो भी आ जाए आपको कि कभी कोई पूछ ले कि भैया वो राघवन कमेटी के बारे में जो है वो, तो एक मैं यहाँ पर आपको यूनिक क्वेश्चन वो भी दे दे रहा हूँ, कभी आ जाए तो लिख लीजिएगा, राघवन कमेटी रिपोर्ट का संबंध किससे है। राघवन पूरा इतने में लिख लेना ना, कमेटी 2007 किससे रिलेटेड है, तो आप याद रखोगे कि उसका पूरा सीधा जो है सरोकार वो है आपके रैगिंग को कैसे रोका जाए, उसमें क्या प्रोविजंस किए जाएं, ठीक है, रैगिंग की क्या मतलब किस किस चीज को आप जो है वो रैगिंग में रखोगे, वो सब चीजें स्कूल लेवल पर और हायर एजुकेशन लेवल पर दोनों पर उसने रिकमेंडेशन दी थी। बाकी अब यही है क्या होता है देखने वाली बात है। चलिए अगले के ऊपर आए थे, तो याद रहेगा 2007 वो कमेटी अलग हो गई, 2009 का ये केस अलग हो गया, 2011 में जब रेगुलेशंस बनना शुरू हुए वो एक अलग घटना हो गई, है ना। तो ये तीनों बातें अलग अलग हैं और तीनों को अलग अलग तरीके से ही हमें पता होना चाहिए। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है मध्य प्रदेश भंडार के नियम एवं सेवा उपार्जन नियम 2015 यथा संशोधित 2022, क्योंकि ये 2022 में अमेंड हो गया है। नियम में दी गई सेवाओं के उपार्जन हेतु बिना निविदा आमंत्रित, ठीक है, बिना निविदा का मतलब है आपको बाहर टेंडर लाने की जरूरत नहीं है, ठीक है, ये ध्यान रखिए, टेंडर लाने की जरूरत नहीं है, आप ओपन बिड बुलवा लो कि भैया जो है वो आप बताओगे आप क्या जो है वो कितने में दोगे। खुली निविदा के माध्यम से सेवाओं के उपार्जन के संदर्भ में कौन सा सही सम्मिलित नहीं है। पहले तो ये समझो ये प्रश्न कह क्या रहा है। ये कह रहा है कि अगर मान के चलिए कोई भी सरकारी उपक्रम है, यानी कोई भी ऐसा इंस्टीट्यूशन है जिसमें 50% से ज्यादा सरकार की हिस्सेदारी है, अगर उसको कोई परचेसिंग करना है तो एक तो अभी आपको सबको मालूम है कि जैम पोर्टल ऑलरेडी इसमें जो है वो है, मतलब सबको ही मालूम होगा कि जैम सबसे बड़ा तो जैम पोर्टल है, जिनको ना मालूम है आज जैम पोर्टल जो है जाके देख लेना, नहीं पता चले जैम को कहीं दूसरा जैम जो है वो समझ कर समझ लो। तो उन्होंने ये कह दिया कि भाई कुछ इंस्टीट्यूशन से ही आप लोगे, है ना। जैसे मध्य प्रदेश में है तो उन्होंने तीन इंस्टीट्यूशन मेन रखे थे, संत रविदास मध्य प्रदेश आ, क्या बोलते हैं हस्तशिल्प हथकरघा विकास निगम, वो एक याद रखना है। दूसरा मध्य प्रदेश खादी ग्रामोद्योग बोर्ड, वो याद रखना है। तीसरा मध्य प्रदेश लघु उद्योग निगम, ये याद रखना है। ये तीन से आप सामग्री क्या करोगे, लोगे, क्या क्या लोगे वो उस एक्ट के अंदर है ना, वो कभी अपन फुर्सत में पूरा समझेंगे तो उस पर देखते हैं। बाकी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के मार्केट प्लेस पे जाओगे तो गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस जिसको अपन जेम कहते हैं, जीईएम, वहां से जाओगे। अब ये जो 2022 वाला संशोधन उन्होंने किया, इसमें इन्होंने एक नई चीज और डाल दी। इन्होंने कहा कि भाई अगर आप बिना उसके खुली निविदा कर रहे हैं ना, मतलब बिड सीधे आप ले रहे हो, तो कौन कौन सी संस्थाओं से लोगे। जैसे सपोज मान के चलो आपको ड्रग्स लेना है, है ना, मेडिकल से संबंधित इक्विपमेंट लेना है, तो Madhya Pradesh public health service corporation limited से बात करो, उससे खरीदो। सॉफ्टवेयर और ड्रोन सैटेलाइट संबंधी सेवा अगर आपको लेना है तो Madhya Pradesh state electronic development corporation से बात करो।
कैटरिंग और इवेंट मैनेजमेंट अगर आपको देखना है तो Madhya Pradesh state cooperative dairy federation, dairy कैसे कैटरिंग का काम करेगा? दूध वाले को आप कैटरिंग का काम दोगे तो गड़बड़ नहीं हो जाएगा। तो अगर आपको इस तरह का कैटरिंग समझ तो उसमें अब कैटरिंग कौन है, तो यहाँ पर ये ये तो गलत है पहले ना। कैटरिंग और इवेंट मैनेजमेंट सर्विस उन्होंने दे दी मध्य प्रदेश राज्य पर्यटन विकास निगम को। यहाँ पर एमपी टूरिज्म डेवलपमेंट बोर्ड सुना होगा ना, मध्य प्रदेश राज्य पर्यटन विकास निगम, है ना। इससे कहा कि इससे कैटरिंग और इवेंट मैनेजमेंट के लिए आपको जो है वो ये हो गया, और स्टेट कोऑपरेटिव यानी इसका आंसर तो ये हो गया, ये तो आपको समझ पड़ गया। इस वाले का आंसर जो है इधर लिख दे रहा हूं, इसमें है अगर आपको कोई मिल्क और मिल्क रिलेटेड कोई प्रोडक्ट लेना है, ठीक है, कोई भी मिल्क प्रोडक्ट आपको खरीदना है, दुग्ध उत्पाद, तो आप MP state cooperative dairy federation से जो है वो संपर्क कर लो। शैक्षणिक पुस्तकें खरीदना है तो मध्य प्रदेश पाठ्य पुस्तक निगम से संपर्क करो कि हाँ ठीक है, यहाँ भैया वो हमको जो भी चीजें देना है। कोई प्रशिक्षण कराना है आपको, है ना, मतलब जैसे आउटसोर्सिंग पर कोई सेवाएं लेना है आपको या कोई ट्रेनिंग मॉड्यूल कराना है, तो उसके लिए आपको मालूम होगा कि सेडमैप नाम की एक संस्था चलती है, पढ़ लीजिएगा इंटरनेट पे, ना मिले तो मुझे बताइएगा तो मैं बता भी दूंगा हल्का फुल्का कभी। सेडमैप है ना, उद्यमिता विकास केंद्र को सेडमैप बोलते हैं। उससे आप कहोगे भैया यार ये आउटसोर्सिंग पे कुछ बंदे चाहिए, तो सेडमैप के थ्रू, तो सेडमैप क्या करता है, अलग अलग जगहों से आउटसोर्सिंग पर आपको आ, मतलब अच्छे अगर कहा जाए लोग या पोटेंशियल के व्यक्ति जो है वो उपलब्ध करा देते। तो ऐसे इसमें क्या करा, ये एक बढ़िया सा काम उन्होंने किया, यानी ऐसे उन्होंने क्या करा कि एक दो नहीं सात इंस्टीट्यूशंस उसमें डाल दिए। तो चार पांच तो मैंने ही आपको बता दी, मध्य प्रदेश पब्लिक हेल्थ हो गया, स्टेट कोऑपरेटिव हो गया, चार तो ये हो गए, पांचवा राज्य मध्य प्रदेश राज्य पर्यटन निगम मैंने बोल दिया जो है वो देखेगा। सेडमैप के बारे में मैंने बता दी कि सेडमैप जो है वो देखेगा। इस तरह से इन्होंने ये है। और एक है मध्य प्रदेश माध्यम, कभी आप देखेंगे कोई भी आपको आ, क्या बोलते हैं प्रचार सामग्री लेना हो कि भैया अपने को प्रिंटिंग से संबंधित कोई सामान खरीदना है, कोई अगर एडवर्टाइजमेंट करना है, तो उसके लिए बकायदा आप मध्य प्रदेश माध्यम से संपर्क करो। ऐसे उन्होंने क्या करा, इसका प्रोविजन किया। तो ये वाला आंसर क्या हो गया, इसका गलत हो गया। ये क्वेश्चन आने की संभावना है, हेल्दी क्वेश्चन कि सुधार के बाद क्या चीजें जो है वो जोड़ी जाएंगी और कैसे क्वेश्चन जो है वो बनाए जाएंगे। प्रथम मूल्यांकन चक्र में नैक ए प्लस प्लस, ठीक है, प्राप्त करने वाला भारत का सबसे युवा विश्वविद्यालय, मोस्ट से भी ऊपर मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन, जो ऊपर वाला होता है ना, एक क्वेश्चन फिक्स हो गया कि एग्जाम में आ रहा है, वो है पारुल यूनिवर्सिटी। गुजरात के बड़ौदा में ये यूनिवर्सिटी है और अभी खुली है, नई यूनिवर्सिटी। तो आप खुद भी पारुल यूनिवर्सिटी के बारे में पढ़े सभी।
एग्जैक्टली क्या है कि आपको मालूम होगा कि यूनिवर्सिटीज के लिए नैक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। उससे हमें पता चलता है कि यार यूनिवर्सिटीज का जो है वो परफॉर्मेंस कैसा चल रहा है, क्या चल रहा है, और नैक सीधे रिपोर्ट करता है यूजीसी को। आपको मालूम होगा कि जब नैक का गठन किया गया तो उसको एग्जैक्टली एक ऑटोनोमस बॉडी बनाया गया, लेकिन वो यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन के अंडर में एक ऑटोनोमस बॉडी बनाई गई जब उसको खड़ा किया गया था। तो वो क्या करती है, असेसमेंट के आधार पर, मतलब रेटिंग, जैसे अपन किसी होटल में जाते तो कहते हैं ना यार फाइव स्टार होटल है, थ्री स्टार होटल है, तो जैसे ही फाइव स्टार, अरे यार अब चलो तुम फाइव स्टार छोड़ दो, आज अगर आप ऑनलाइन प्रोडक्ट खरीदते हो तो सबसे पहले रेटिंग देखते हो नीचे कि यार कितने लोगों ने उसको फाइव स्टार रेटिंग दी, उससे आपके दिमाग का सेटअप जनता है कि यार ये चीज मुझे लेना है कि नहीं लेना। सेम यूनिवर्सिटीज में नैक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, और नैक के अगर जो होते हैं एग्जैक्टली इसके असेसमेंट साइकिल होते हैं। फर्स्ट असेसमेंट साइकिल में कोई जो है वो ए प्लस प्लस ले ले, बहुत बड़ी, बहुत ही बड़ी बात, बहुत, बहुत ही जैसे अगर कहा जाए, यानी ऐसा हो गया कि भैया पहली बार में ही कोई कौन बनेगा करोड़पति में सात करोड़ जीत गया, तो वो तो यादगारी हो जाएगा कि अरे यार बताओ पहली बार ही उसमें आया और उसी के साथ जो है वो सात करोड़ जीत गया। तो ऐसा अभी ये पारुल यूनिवर्सिटी में किया, ठीक है। आप इंटरनेट पे जाइएगा, पारुल यूनिवर्सिटी नैक जो है अगर कहा जाए ए प्लस प्लस ही टाइप करेगा, इतनी सारी खबरें आपको बड़े बड़े न्यूज़पेपर में, Hindu, Times of India, Indian Express, इसमें मिलेंगी, आपको लगेगा हाँ यार ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इसका तो आंसर मैंने आपको बता दिया है कि पारुल यूनिवर्सिटी है, और पारुल नाम में ही दिख रहा है, प्राइवेट यूनिवर्सिटी है, और पारुल यूनिवर्सिटी जो है वो बड़ौदा में। कोई जो है वो अगर कहा जाए कि पूछेगा कि भाई जो पारुल यूनिवर्सिटी, तीन बातें याद रखिए, पारुल यूनिवर्सिटी प्राइवेट, वो तो लिखा हुआ है यंगेस्ट यूनिवर्सिटी लिखा है, लेकिन वो कैसी, गवर्नमेंट है कि जो है वो प्राइवेट है, तो आंसर हो गया कि साहब वो जो है प्राइवेट यूनिवर्सिटी। कहाँ पर है, तो वो गुजरात के बड़ौदा में, ये याद रखिएगा, है ना, इतना अपने को याद रखना है, बाकी और मुझे कुछ याद नहीं रखना यहाँ पर। तो उसमें अब एडमिशन भी धड़ाधड़ होंगे। <laughs> शिक्षा मंत्रालय के उच्च शिक्षा विभाग, ये हायर एजुकेशन के अंतर्गत आता है, ने देश में पढ़ने लिखने और संस्कृत पुस्तक संस्कृति को बढ़ावा देने के लिए युवा 2.0 योजना की शुरुआत किस दिन की? पहले तो इसमें ये ध्यान रखिएगा, युवा का फुल फॉर्म रट लीजिएगा, ठीक है, यंग, अपकमिंग और वर्सेटाइल ऑथर, ये युवा का फुल फॉर्म है। सरकार कोई भी योजना जब जारी करती है तो उसके कई फेज बनाती है, वन पॉइंट मतलब 1.0, 2.0, 3.0, ये फेज होते हैं सरकार के। जैसे अभी आपने देखा होगा ना कि आ, आ, प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना चल रही, तो उसके 1.0 आया, फिर 2.0 आया, फिर 3.0 आया, ऐसे। तो इसका 2.0 फेज आया था 2 अक्टूबर 2022।
उद्देश्य ये था सरकार का, मतलब जब जो है लाया गया कि भैया हम पिचहत्तर ऑथर्स को सेलेक्ट करेंगे इसमें, ठीक है, मतलब टेक्निकली ऐसा नहीं कि कितने भी लोग आए, मतलब दो अक्टूबर को जब ये योजना अनाउंस की गई तो सरकार ने कह दिया है कि भाई हम इस योजना के तहत यंग लोगों को आगे लाना चाहते हैं, लिखने की अंदर से जो उनकी क्षमता है उसको उभारना चाहते हैं, ठीक है। और खासकर आपने देखा होगा वर्सेटाइल ऑथर मतलब बहुमुखी प्रतिभा के लेखक, हिंदी में भी लिख सकते हैं, यंग मतलब युवा, अपकमिंग मतलब उभरते हुए, और वर्सेटाइल मतलब हो गया उभरती हुई प्रतिभा के धनी, पर हिंदी में कोई मीनिंग आएगा नहीं। ऐसे सरकार क्या कर रही है, इस योजना के तहत जो है वो पिचहत्तर ऑथर्स को जो है वो सेलेक्ट करेगी, और फिर उन पिचहत्तर ऑथर्स की जो है वो अगर कहा जाए जो बुक्स जो भी वो कंटेंट लिखेंगे उस कंटेंट को जो है वो सरकार अभी ये अभी फरवरी लास्ट में मेरे हिसाब से शायद ये आज कितनी छब्बीस है, शायद अट्ठाईस तारीख को ही उसका वो फर्स्ट पेज में जो लोग जीते हैं उसका घोषणा मिलेगी, तो किसी पेपर को पढ़ लीजिएगा। आज छब्बीस तारीख है, अट्ठाईस तारीख को आने वाला है। फिर उनको जो है वो आ, उनकी जो पुस्तक है उसको सरकार जो है वो लॉन्च करेगी, यानी जो विनर्स होंगे उनका विनर्स को डिक्लेयर किया जाएगा, फिर उनकी बुक्स को लॉन्च किया जाएगा अक्टूबर 2023 में। इस तरह से हम ये कह सकते हैं कि ये हायर एजुकेशन, एजुकेशन और सब चीजों के लिए जो है वो इम्पोर्टेंट है, लेकिन ये युवाओं के लिए, और यहाँ युवा की परिभाषा जो है वो तीस साल के अंदर है। दूसरा कि इसमें जो है वो अगर कहा जाए बाईस वो भाषाएं में आप लिख सकते हो जो शेड्यूल एट के अंदर आती हैं, आपको मालूम होगा कि अनुसूची आठ के अंदर जो बाईस भाषाएं, प्लस जो है वो आप इंग्लिश में भी लिख सकते हो ना। तो इंग्लिश शेड्यूल एट की लैंग्वेज, तीस साल से आपकी जो है वो उम्र कम होना चाहिए। टोटल पिचहत्तर लोगों को हम सेलेक्ट करेंगे। यंग और अप्रोच बहुत अच्छी होना चाहिए। हायर एजुकेशन देख रही है मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के अंदर जो डिपार्टमेंट है, और चयन के बाद फिर सरकार आगे जो है वो जो भी प्रमोशंस में काम करेगी वो देखने वाली बात है। तो लिंक हो गया पूरा क्वेश्चन आपसे जो है वो पूछा। दूसरा, जैसे मैंने अभी आपसे क्या बोला कि ऐसे कोई भी क्वेश्चंस होते हैं तो उसको आप हमेशा उसके फेस याद रखिए। जैसे प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना, कभी आपने सुना, तो प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना के सब बहुत सारे चरण हैं, लेकिन 15 जनवरी 2021 को उसका थर्ड फेज शुरू हुआ था, और वही थर्ड फेज टेक्निकली जो है वो अभी भी क्या है, रनिंग स्टेज के अंदर। तो अभी हो सकता है कि एक तो ये मैंने बता दिया, अब आपको दूसरा क्वेश्चन क्या आ जाएगा, ये जैसे आप सपोज मान के चलो ये यही क्वेश्चन अब मैं पलट के कर दूं तो क्या आ जाएगा, प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना 3.0 कब शुरू हुआ, तो फिर वहां पर आपको तो ऐसे छोटे छोटे आप, मैं तो करा ही रहा हूं, लेकिन आप भी अगर पेपर पढ़े तो फिफ्टींथ ऑफ जनवरी 2021 को ये शुरू हुआ था। तो ये एक ये हो गया, एक ये हो गया, और भी सरकार की योजना है वो देखेंगे अभी जैसे जैसे आएंगी चीजें।
अगला है माँ ग्रंथ कश्य स्वदनम, ठीक है, यहाँ पर निम्नलिखित में से किस संस्था का ध्येय वाक्य है? CBI, Lokpal, NAAC, enforcement directorate. तो इतना तो एलिमिनेट कर लोगे यार कि नेक का नहीं होगा और इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट का नहीं होगा, कंफ्यूज हो जाओगे यहाँ। हालांकि इसको इससे भी लिंक कर सकते हो, ऐसे क्वेश्चन अगर आ जाए कि यार ये हमारे जो सिलेबस है उसमें तो सीबीआई है नहीं, लोकपाल ही है, तो उससे आंसर तक जा सकते हो, लेकिन वो तुक्का होगा क्योंकि माइनस मार्किंग वाले प्रश्न में हमेशा आपको जो है वो कष्ट होगा। तो आप कुछ मत करिए, जो आपके सिलेबस के अंदर मतलब जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूशन उन्होंने रखे हैं, जैसे सपोज मान के चलिए आपके सिलेबस में यूजीसी है, ठीक है, आपके सिलेबस में एनसीईआरटी है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। ऐसे जितने भी इंस्टीट्यूशंस हैं उनके जो ध्येय वाक्य हैं, ठीक है, जो जिस ग्रंथ से लिए गए, ग्रंथ आप मत करो, हम तो कहते हैं ग्रंथ की कोई भूमिका नहीं, लेकिन वो कहीं ना कहीं से तो लिए गए हैं, उनको आप धीरे धीरे करके क्या कर ले, तैयार कर ले, तो आपके क्वेश्चन गलत नहीं होंगे। ये तो मैंने आपको बता ही दिया कि लोकपाल से, और इस क्लास में ऑलमोस्ट कोई ऐसा स्टूडेंट नहीं होगा कि लोकपाल, जिसे स्वीडन से जो वर्ड आया लोकपाल, ओम्बुड्समैन कहते हैं वहां पर, है ना, लोकपाल, हम पाल मतलब होता है रक्षक, है ना, अगर द्वार का रक्षक है तो द्वारपाल, ठीक है, बॉर्डर्स का क्षेत्रपाल, पहले राजा महाराजाओं की जो मतलब टेरिटरीज के बाहर लग खड़े कर दिया तो उनको क्षेत्रपाल कहा जाता है, तो द्वारपाल, क्षेत्रपाल, ठीक है, गृहपाल, मतलब ऐसे पाल, मतलब यहाँ तो आज लोकपाल तो किसी उसका मोहताज नहीं है, और जो तैयारी कर रहे हैं उन्होंने ऑलमोस्ट मुझे लगता है कि लोकपाल को अच्छे से पढ़ रखा हो। लेकिन जो मैं बात बोल रहा हूं उसको आप समझ लीजिए कि जितने सिलेबस में आपके हैं, अब आप खुद देखिए, इससे पहले वाला जो पेपर हुआ था उसमें यूजीसी का फुल फॉर्म आ गया, उससे जो है अगर कहा जाए यूजीसी का जो है वो फुल फॉर्म पूछ लिया गया। प्लस अभी आप स्क्रीन को रोक कर अपना एक खुद का मूल्यांकन करिए, क्या आपको AIIMS, All Indian Institute of AIIMS का ध्येय वाक्य पता है? अगर पता है तो हाँ हमारी तैयारी ठीक है, लेकिन अगर आपको लग रहा है कि हर एम्स तो खूब सुना लेकिन आज तक कभी दिमाग नहीं लगा है कि एम्स का भी कोई ध्येय वाक्य होगा या एम्स का भी कुछ, या आप में से कितनों को एनसीईआरटी का जो है ध्येय वाक्य पता है कि एनसीईआरटी के ध्येय वाक्य में जो है वो क्या लिखा हुआ है, ठीक है। तो यहां पर ऐसे क्वेश्चन, जैसे अगर एम्स है तो सोचिए कि इस क्लास में कितने लोगों को मालूम है कि शरीर माघम खलु, ठीक है, धर्म साधनम, ये ध्यान रखिए, ये All Indian Institute of Medical Science का मोटो है, ठीक है। कभी भी आप देखेंगे, मेरे को तो इसलिए मालूम क्योंकि मैं यहीं भोपाल में रहता हूँ, मेरे घर के पास ही एम्स हॉस्पिटल है, तो मुझे ऐसे जो है अगर कहा जाए ये।
तो इस तरह से जो है वो हम देख सकते हैं कि यार जैसे मैंने एक एनसीईआरटी का, अभी आपको एनसीईआरटी का पूछ लेगा, यूजीसी का पूछ लेगा, एआईसीटी का पूछ लेगा, नेक का पूछ लेगा, जो भी है, तो आप एक क्या करिए, सिलेबस उठाइए, उसमें हर एक का देवा के कॉपी के अंदर एक पेज बना लीजिए मोटो नाम से, उसको पूरा अलग से तैयार करके रख लीजिए, तो एक क्वेश्चन आपका सेफ जोन में चला गया। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला है मध्य प्रदेश विश्वविद्यालय अधिनियम 1973 के तहत बनाए जाने वाले परिनियमों में विश्वविद्यालय के कर्मचारियों के लिए सेवा शर्त का प्रावधान किस परिनियम में दिया गया? परिनियम उन्नीस, उनतीस, इकतीस, तैतीस, सैंतीस। तो इसका आंसर है 31। ये ध्यान रखिए। देखो, यूनिवर्सिटी के अंदर जितने भी लोग होंगे, जो भी विश्वविद्यालय के कर्मचारी के डेफिनेशन में आते हैं, उनके लिए यूनिवर्सिटी एक्ट के सेक्शन 35 में प्रोविजन है, ये भी ध्यान रखिए। मैं ये भी बता दूं आपको कि विश्वविद्यालय अधिनियम का जो धारा 35 है उसमें प्रोविजन है, लेकिन उनके लिए क्या कंडीशन होगी, मतलब कितने समय के लिए अपॉइंट किए जाएंगे, कौन अपॉइंट करेगा, कितना वेतन मिलेगा, कैसे हटाया जाएगा, ये सब वहां नहीं लिखा जाता। इसके लिए हमेशा क्या किए जाते हैं, सर्विस रूल बनाए जाते हैं ना, उसको बोलते हैं कंडीशन ऑफ सर्विस रूल। ठीक है, तो कंडीशन ऑफ सर्विस रूल के लिए यूनिवर्सिटी जो एक्ट बनाया गया उसमें ये बात रख दी गई कि भाई आप क्या करो, परिनियम बनाओ, परिनियम में ये प्रोविजन करो कि कैसे क्या होगा क्या नहीं होगा। तो 31 नंबर का जो परिनियम है, जो धारा 35 में परिनियम बनाने की प्रक्रिया, जैसे कई बार क्या होता है कि परिनियम की जो गड़बड़ हो जाती, तो उसमें जो है ये बात साफ है कि आप जब परिनियम बनाओगे तो उसमें क्या, किसके लिए क्या प्रोविजन करोगे। तो ऐसे परिनियम थोड़े थोड़े तो कम से कम जो है वो आप याद कर ही ले, ज्यादा ना तो कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट तो आप कम से कम याद ही कर ले। जैसे अभी सामने आपको दिख रहा है 29 नंबर, तो ये परीक्षकों की नियुक्ति से संबंधित है। ठीक है, यहाँ मैं लिख भी दे रहा हूँ, परीक्षकों की नियुक्ति कैसे होगी, ये उससे संबंधित है। 31 मैंने आपको अभी बता ही दिया, उसको बताने की कोई मुझे जो है वो जरूरत ही नहीं कि क्या होगा उसमें। कोई यूनिवर्सिटी हो, होती है हर साल उसमें आपको देखा होगा कि दीक्षांत समारोह होते हैं। अब दीक्षांत समारोह कैसे होगी, क्या होगा, क्या चीज होगी, वो सब जो है वो 33 नंबर का जो है वो परिनियम है, उसके अंदर दीक्षांत समारोह के बारे में जो है वो बात की गई, वो अपन जो है वो ऐसे ही जो है वो याद रख सकते हैं। कभी कॉलेजों में जाते हैं, ठीक है, तो यूनिवर्सिटी से जुड़े हुए कॉलेजों के अंदर जो स्पोर्ट कमेटियां होती है वो कैसे काम करेंगी, क्या उनके लिए प्रोविजंस होंगे, वो सब के लिए जो है वो जो है सैंतीस नंबर में प्रोविजन है, तो उसको आप चाहो तो खेल समिति लिख सकते हो। ठीक है, तो खेल समिति के लिए इसमें प्रोविजन है, दीक्षांत के लिए इसमें चार परिनियम तो मैंने तैयार कर दिए, पूरे परिनियम करा चुका हूं। आप में से कई लोग मुझे मैसेज करते हैं कि सर परिनियम करा दो, अरे आप पुराने दस वीडियो तो देखो, दस वीडियो में ही मैंने पूरे परिनियम करा दिए। चार कम से कम मैंने पांच जो है वो लेक्चरों में परिनियमों की चर्चा कर चुका हूँ, ये ध्यान रखना। और हर एक में मैंने जब एक क्वेश्चन पूछा है तो उसमें मैंने चार परिनियम तो पढ़ा दिए हैं, तो आप मो, मोटा मोटा मानो कि चार पंजे बीस परिनियम तो वहीं तैयार हो गए। अब आप सोचो कि एक साथ दो, उसको आप खुद ही पुराने लेक्चर्स को देखकर उससे खुद भी नोट करो ना, ठीक है, अपनी फाइल अलग कर लो कि विश्वविद्यालय के परिनियमों का ये एक टॉपिक हो गया अपना, और घर में स्टिकर कर दो, चिपका दो उसको, क्योंकि एक क्वेश्चन तो आना ही है, ये तो सबको ही मालूम है, है ना। हम्म। मध्य प्रदेश विश्वविद्यालय अगला भी इंपॉर्टेंट है और ऐसे क्वेश्चन ये भी आएगा। मध्य प्रदेश विश्वविद्यालय अधिनियम उन्नीस सौ तिहत्तर की धारा बीस एक की उपधारा सत्रह, ठीक है, यानी सब क्लॉज सेवेंटी के अंतर्गत सभा के गठन में कुलपति द्वारा नाम निर्देश किए जाने वाले प्रतिनिधि में निम्न में से किस क्षेत्र के प्रतिनिधियों का जो है कुलाधिपति, कुलपति मेरे मुंह से गलत निकल गया, यानी चांसलर, यानी हमारा गवर्नर सरल भाषा में, प्रतिनिधियों के बारे में प्रोविजन नहीं। तो हम इतना तो सब जानते हैं कि पांच जो यूनिवर्सिटी कोर्ट है उसके लिए पांच अलग अलग ग्रुप है और हर ग्रुप में किसको रखा जाएगा उसके लिए बकायदा उन्होंने क्या करा, प्रोविजन करा कि भैया किस ग्रुप के अंदर जो है वो कौ, कौन सा व्यक्ति किस ग्रुप में आएगा। तो ग्रुप सी जो आप जब पढ़ोगे उसमें ना, कौन सा ग्रुप है, group C, A group A, group B, group C, group D, है ना, ये पांच ग्रुप है। ग्रुप सी में जब आप उपधारा सत्रह देखो, उस क्या होता है ना, है तो सब धारा बीस, लेकिन उसमें अलग अलग है, जैसे उपधारा सोलह, ठीक है, उपधारा सत्रह, उपधारा अठारह, तो जो सब सेक्शन सेवनटीन है उसमें चार सेक्टर दिए गए हैं, उद्योग दिया गया है, कृषि दिया गया है, श्रम दिया गया है और इसकी जगह वाणिज्य दिया गया है। यानी इंग्लिश में बोले तो हमको चार फील्ड लेना है। फर्स्ट is अगर कहा जाए industries, second agriculture, third labour और फोर्थ कॉमर्स। ठीक है, ये याद रखिएगा, यहाँ मैं लिख भी दे रहा हूँ, जैसे कोई इंग्लिश मीडियम का बच्चा हो तो यहाँ पर एक तो हो गया इंडस्ट्री, दूसरा जो हो गया ये तो खैर आप लिख ही लोगे एग्रीकल्चर, तीसरा जो हो गया वो हो गया आपका लेबर, और चौथा जो है वो हो गया आपका कॉमर्स। यहाँ पर मैंने लिख दिया। ऐसे चार जो है वो अगर कहा जाए अलग अलग फील्ड से आप इसको जो जोड़ोगे और इसको जो है वो यूज में लाओ। ठीक है, तो ये क्वेश्चन जो है वो गलत हो जाएगा, ये ध्यान रखिएगा। इसी में ये जो ग्रुप सी है ना, ग्रुप सी में सबसे इंपॉर्टेंट उपधारा अठारह है, जिसका पिछले बार वाले में भी एक क्वेश्चन आ गया कि राज्य विधानसभा से आठ सदस्यों का चयन। ठीक है, ध्यान रखें, राज्य विधानसभा के आठ सदस्य मतलब जो एमएलए होते हैं ना, आठ एमएलए जाते हैं। तो अब वो सपोज मान के चलिए ये सत्रह की जगह क्या आ जाएगा, उपधारा, यानी क्लॉज कितना आ जाएगा, अठारह आ जाएगा उपधारा, इसी में जस्ट इसके नीचे। अब पीछ, पिछली बार आ गया है तो इस बार संभवतः ये वाला आएगा, मतलब मेरा जितना दिमाग चलता है। तो वहां जैसे आठ एमएलए के बारे में बात थी कि भैया आप यूनिवर्सिटी के कोर्ट में एमएलए को भी कहोगे तो एमएलए भी उसका जो है वो मेंबर जो है वो बनेंगे। इस तरह से हम यूनिवर्सिटी कोर्ट के कुछ खास जो है वो प्रोविजन तो याद कर सकते हैं, जैसे उपधारा सत्रह भी ये हो गई, उपधारा अठारह ये मैंने आपको बता दी। एक और उपधारा जो रटे ही लेना, उपधारा बीस। उपधारा बीस में क्या होता है कि कोई भी आदमी जो दस लाख रुपए से ज्यादा का जो है वो अगर कहा दस लाख रुपए या उससे ज्यादा का डोनेशन कर रहा है, यानी दस लाख रुपए कर दे या उससे ज्यादा का डोनेशन कर दे तो वो यूनिवर्सिटी के अंदर क्या कोर्ट में मेंबर बन जाए, है ना।
तो वो एक पिक्चर देखी थी मैंने, फूल और कांटे, ठीक है, तो उसमें वो बोलता है कि मैं इस यूनिवर्सिटी मतलब कॉलेज को सबसे ज्यादा जो है वो फंड मैं ही करता हूँ, तो मेरे हिसाब से चलेगा। तो वो अमरीश पुरी आता है और वो डायलॉग दीजिए, नागराज, एक बड़ा अच्छा डायलॉग है, वो आपको समझाएगा कि यूनिवर्सिटीज में एग्जैक्टली जो उसके ट्रस्टी होते हैं, ठीक है, यानी कॉलेजों में जो फंड देते हैं उनका बड़ा एक मतलब ये कोर्ट के डिसीजन में, अब सपोज मान के चलो आप किसी कॉलेज के अंदर और यूनिवर्सिटी कोर्ट में उसमें एक आदमी है जिसने दो करोड़ रुपए दे रखे हैं और और यूनिवर्सिटी का टोटली फंड है तीन करोड़, थोड़ी देर के लिए एग्जाम्पल है, तो यूनिवर्सिटी का कोर्ट उसकी मतलब अगर कहा जाए डिसीजन को डिनाई नहीं कर सकता, है ना। तो वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है, धारा बीस का क्लॉज जो ट्वेंटी है, ठीक है, उसमें जो है वो अगर कहा जाए कि दस लाख रुपए और या उससे अधिक वाले को आपने जगह दे दी, तो ऐसे क्वेश्चन हेल्दी हैं जो आपसे मेरे हिसाब से कई बार जो है वो पूछे जाते हैं। चलिए अगला, उन्नीस सौ इक्कीस में जब पहली बार लोक लेखा समिति पब्लिक अकाउंट कमेटी का गठन किया गया तो उसके पहले अध्यक्ष क्या थे? अब ये वन लाइन फैक्ट वाला क्वेश्चन है, आप अपना वैल्यूएशन करिए। पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि जैसे आज इस क्वेश्चन को यहीं रोककर सबसे पहले तो आप सब अपने दिमाग से प्रश्न पूछिए कि अभी पब्लिक अकाउंट कमेटी का चेयरमैन जो है वो कौन है, क्या आपको पता है? अगर नहीं पता है तो ये प्रश्न चिन्ह है आपके ऊपर, ये ध्यान रखिएगा, ये प्रश्न चिन्ह है हमारे ऊपर कि यार हमको बेसिक सी चीजें जिससे हमें नियम अनुसार जो है वो अगर कहा जाए अपडेट रहना चाहिए वो नहीं पता। तो उन्नीस सौ इक्कीस में ब्रिटिश पीरियड में ये क्वेश्चन तो ऐसे भी पीएससी यूपीएससी सब में ही आना, क्योंकि हंड्रेड ईयर कंप्लीट करे पब्लिक अकाउंट कमेटी ने। पब्लिक अकाउंट कमेटी जब बनाई गई तो उसमें डब्ल्यू एम हेली को जो है वो पहला जो है वो उसका अध्यक्ष जो है वो बनाया गया। बाद में चूंकि ब्रिटिश इंडिया में आप बहुत अच्छे से जानते हैं कि अंग्रेजों का वर्चस्व था, तो शुरुआत में पब्लिक अकाउंट कमेटी के अंदर जो आ, मेंबर रहे वो सब जो है वो अगर कहा जाए अंग्रेज ही रहे। पहली बार भूपेंद्र नाथ मित्रा के हाथ में जब मतलब पावर आई तो कोई एक इंडियन को जो है वो पब्लिक अकाउंट कमेटी के अंदर जो है वो जगह मिली। उसके पहले पब्लिक अकाउंट कमेटी में कोई भी जो है वो अगर कहा जाए इंडियन अभी तक नहीं था। और आज की स्थिति में बात करें, अब आप देखिए मैं एक प्रश्न का आंसर बोल रहा हूं, अब आप खुद को अपने आप को देखना है कि आप पढ़ाई के लिए कितना अपडेट हैं या डेडिकेट। ठीक है, किताब जैसे एक बार एक स्टूडेंट अभी मेरे जो बैच चलता है इसका असिस्टेंट रजिस्ट्रार का ऑनलाइन, तो अब तो सेचुरेटेड हो गया, बच्चे बस उसमें एडमिशन लेते हैं। तो जब भी कोई बच्चा एडमिशन लेता है तो पहला प्रश्न मुझसे यही करता है कि सर वो नोट्स कैसे मिलेंगे। तो मैं उससे बोलता हूँ कि यार देखो वो जो दो घंटे की क्लास में पढ़ाता हूँ ना, उस दो घंटे की क्लास को जो मैं पढ़ाया तो उसको तुमको नोट करना पड़ेगा, क्योंकि वो डे टू डे अपडेट है। अब सपोज मैं नोट्स बना देता और आज अगर मान के चलिए अधीर रंजन चौधरी हैं अभी पब्लिक अकाउंट कमेटी के चेयरमैन, अब उनकी जगह कोई और नया हो जाता तो तुम्हारा तो क्वेश्चन गलत हो जाता। तो चीजें आप अगर कोई चीज कर रहे हो तो आपको खुद ही उससे अपडेट रहना पड़ेगा, अगर आप खुद अपडेट नहीं रहोगे तो आपको जो है वो दिक्कत आएगी।
ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। कोई अगर खुद आप जो है वो अपडेट नहीं रहोगे तो हमको खुद ही जो है वो एक प्रॉब्लम जो है वो फेस हो सकती है। तो इस तरह से पब्लिक अकाउंट कमेटी बनाई गई, पीएसी बोलते हैं इसको, ठीक है। और पब्लिक अकाउंट कमेटी में सबको मालूम है पंद्रह सदस्य लोकसभा से होते हैं, सात सदस्य जो है वो राज्यसभा से होते हैं। लगभग बराबर बराबर वेटेज है ना, कहाँ 545 की लोकसभा, ढाई सौ की राज्यसभा, आधी आधा है लगभग, ठीक है। ऐसे 22 सदस्यों से पब्लिक अकाउंट कमेटी जो है वो काम करती है। 1921 से काम कर रही है, एक ही साल के लिए होगी। वर्तमान स्थिति में बस मैं इतना बता दूंगा कि कोई भी पब्लिक अकाउंट कमेटी का जो अध्यक्ष होगा वो रूलिंग पार्टी का नहीं हो सकता है। कोई व्यक्ति जो रूलिंग पार्टी से, जैसे अभी बीजेपी, तो बीजेपी से पब्लिक अकाउंट कमेटी में चेयरमैन नहीं बन सकता, ये आप याद रखिए। हाँ, मेंबर हो सकते हैं ज्यादा, जैसे आज की स्थिति में इन 22 मेंबर में से 12 मेंबर अकेले बीजेपी से, ये ध्यान रखिएगा। मेंबर हो सकते हैं रूलिंग पार्टी से जो है वो ज्यादा, लेकिन चेयरमैन आप जो है वो अगर कहा जाए किसी को जो है वो नहीं बना सकते, ठीक है। दूसरा कि पब्लिक अकाउंट कमेटी का जो भी अध्यक्ष होगा उसकी अपॉइंटमेंट लोकसभा स्पीकर करेगा, है ना, जो भी लोग, क्योंकि देखो पब्लिक अकाउंट, लोक लेखा, जो आपका सबका पैसा जो जा रहा है ना, जो सरकार के पास डिपॉजिट है, तीन तरह के अकाउंट होते हैं देश के अंदर। एक होता है मतलब फंड होते हैं, एक होता है पब्लिक अकाउंट, एक होता है कंटेंजेंसी फंड, एक होता है कंसोलिडेटेड फंड, ठीक है। आकस्मिक नीति, ठीक है, संचित निधि और पब्लिक अकाउंट। पब्लिक अकाउंट सबसे इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि देखो जो आज आप सरकारी नौकरी में जाओगे, जो आपका जीपीएफ, प्रोविडेंट फंड जो भी जमा करोगे ना, वो सब पब्लिक अकाउंट का हिस्सा है। तो चूंकि लोकसभा से क्यों रखा, एक प्रश्न है, तो उसका उत्तर समझिए। आपने चुना किसको, राज्यसभा के सदस्य को कि लोकसभा के? वोट किसको देते हो यार, मतलब एमपी के लिए वोटिंग करते हो ना, अभी अगले साल जो है वो आम चुनाव देश में, तो राज्यसभा को चुनोगे कि लोकसभा? तो लोकसभा के इलेक्शन के लिए आप वोटिंग करते हो। एक बड़ा यूनिक प्रश्न दे रहा हूं आपको, चूंकि हम लोकसभा के इलेक्शन के लिए वोटिंग करते हैं, इसीलिए लोकसभा का जो सदस्य है एमपी, वही हमारे लिए ज्यादा उत्तरदायी है राज्यसभा की तुलना। इसीलिए बजट, फाइनेंस, अर्थव्यवस्था, अर्थशास्त्र से संबंधित सभी डिसीजन में आपने किसको शक्तिशाली बना दिया, लोकसभा को, क्योंकि वो जनता का प्रतिनिधियों को, तो हमें उनसे प्रश्न करने का अधिकार है कि भैया आपको हमने चुना, आपने हमारे लिए क्या लेकर आए बजट में। राज्यसभा वाले से तो बोल ही नहीं सकते, वो कहेगा तुमने मेरे को थोड़ी चुना है यार, ठीक है, तुमने वोट देने आए थे क्या, हम दे रहे हैं, लेकिन इनडायरेक्टली हमारे रिप्रेजेंटेटिव उनको चुन रहे हैं। तो इस तरह से ये एक प्रश्न है, तीन मैंने आपको दे दिए, आपको अपने आप को देखना है। देखो जो वीडियो मैं बनाता हूँ उसके उद्देश्य तो आप स्वयं कितना अपडेट हो वो भी मेरा सोचना बहुत जरूरी है। अगर अपडेट नहीं हो तो नुकसान है। तो डब्ल्यू एम हेली ये मैंने आपको बता दिया, अभी का मैंने बता दिया, बुनियादी बातें मैंने इस कमेटी से संबंधित आपको समझा दी।
अगला जो है वो है ई लर्निंग को बढ़ावा देने के लिए भारत सरकार द्वारा चलाए जा रहे स्वयं प्रोग्राम, ठीक है, कि चार स्तंभों में शामिल नहीं है। मोस्ट से ऊपर वाला जो मोस्ट होता है ना, उतना आप इसको जो है वो याद कर लीजिएगा, इसमें से कोई ना कोई क्वेश्चन आपको बनेगा एग्जाम में, ठीक है। कोई भी क्वेश्चन अब क्या बनेगा वो तो मैं अभी तो नहीं कह सकता, लेकिन एग्जाम में बनेगा। स्वयं जो पोर्टल सरकार लेकर आई है वो एग्जैक्टली टेक्निकली पूरी तरीके से ई लर्निंग को ही प्रमोट कर रहा है। उसका उद्देश्य ये है कि देश के अंदर जो है वो ई लर्निंग जो है वो कैसे जो है वो बढ़ाई जाए। तो पहला है ई लर्निंग को प्रमोट करने के लिए हमने क्या करा कि वीडियो लेक्चर्स अपलोड किए, यानी आप ऑनलाइन वीडियो लेक्चर्स, जैसे आपने देखा होगा प्रधानमंत्री ई विद्या है, उसमें आपको बारहवीं तक के ऑनलाइन क्लासेस भी चल रही हैं, ठीक है, ये ध्यान रखिए। दूसरा, उस पर बहुत सारा आपने क्या करा, मटेरियल डाल दिया। स्वयं पोर्टल है, उसमें बहुत सारा मटेरियल डाल दिए। आप उस स्वयं पोर्टल की वेबसाइट पे जाइए, रजिस्ट्रेशन करिए, लॉग इन करिए, ठीक है, कोर्स चुनिए, उसमें आप जैसे रजिस्ट्रेशन करोगे तो कोर्स आ जाएगा, है ना। और कोर्स चुनने के बाद आप वहां से डाउनलोड करिए और डाउनलोड करने के बाद उसको जो है वो आप कहीं से भी प्रिंट निकाल लीजिए, तो वो भी है। दूसरा, आप खुद का भी जो है वो सेल्फ वैल्यूएशन कर सकते हैं, ये ध्यान रखिएगा। कोई अगर कहे कि क्या हम खुद का भी जो है वो अगर कहा जाए वैल्यूएशन कर सकते हैं, तो हाँ, हम खुद का भी कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं, जैसे कोई पूछे तो उसका तरीका यह है कि वहां पर आपको टेस्ट और क्विज, जैसे अभी आप जो आ, ये वीडियो देख रहे हैं, क्या कर रहे हैं आप सब अपना, आप सेल्फ असेसमेंट कर रहे हैं इस क्लास में। जैसे अभी इससे पहले वाले प्रश्न में मैंने पूछा एम्स का ध्येय वाक्य क्या, अभी सबने सेल्फ असेसमेंट किया, अरे यार साला हमको नहीं मालूम, बताओ एम्स कितना कॉमन है। या जस्ट इसके पीछे अभी मैंने पूछा कि पब्लिक अकाउंट कमेटी के वर्तमान चेयरमैन कौन है। ये होता है सेल्फ असेसमेंट, MCQ के फॉर्म में जैसे कर रहे हैं, वहां भी MCQ के फॉर्म में ही होता है। ये तीन तो है, पर वो डिग्री थोड़ी उपलब्ध कराएगा यार, ठीक है, उसको इसके लिए थोड़ी बनाया गया कि जो है वो स्वयं पोर्टल जो है वो अगर कहा जाए कि डिग्री जो है वो उपलब्ध कराए या ये करे। तो इस तरह से हमें ये पता है कि स्वयं जो है वो आप स्वयं देखिए, बड़ा सरल तरीका बता रहा हूँ, यूनिक स्वयं जो है वो पोर्टल के लिए आप कुछ मत करिए, आ, आ, क्या बोलते हैं अपने एंड्रॉइड फोन पे या आईफोन पे, जहां भी जो भी है, आप जाकर इसका एक प्ले स्टोर से पूरा के पूरा ऐप है वो डाउनलोड कर लीजिए। दो तीन दिन उस ऐप को आप चलाइए, ज्यादा मत चलाइए, दो तीन दिन चलाइए। जब आप दो तीन दिन चलाओगे तो आपको ऐसे ही दिमाग में सेट हो जाएगा कि हाँ यार इसमें क्या क्या चीजें हैं, क्या क्या बेनिफिट्स हैं, कौन कौन से कोर्स हैं, कैसे चलाया जा रहा है, ये सब चीजें ज्यादा से ज्यादा आपको इसके अंतर्गत हो जाएंगी। इसमें एक दो नहीं, नौ इंस्टीट्यूशंस हैं जो इसके साथ काम कर रहे हैं। जैसे यूजीसी भी काम कर रहा है, एनसीईआरटी भी काम कर रहा है, इग्नू भी इसमें काम कर रहा है। स्कूल एजुकेशन में आपने देखा होगा एनआईओएस है, National Institute of Open Schooling, NIOS open school की तो बुकें आप एनआईओएस से कोई भी डाउनलोड कर सकता है बारहवीं तक की, वो भी इसमें काम कर रहा है, है ना। ऐसे नो जो है एआईसीटी टेक्निकल एजुकेशन में अगर हम बात करें, ये सब मिलकर इसके ऊपर काम कर रहे हैं।
तो इस तरह से अगर कहा जाए कि इनका जो उद्देश्य था वीडियो लेक्चर प्रोवाइड करना, डाउनलोड करना, यहाँ पर अगर कहा जाए, अब आप कहोगे कि चार स्तंभ में सर आपने तीन तो बता दिए, चौथा ये गलत कर दिया, तो चौथा जो है वो है ऑनलाइन डिस्कशन, है ना। इसमें एक ऑडियो वीडियो प्रोग्राम है जिसके अंदर ऑनलाइन डिस्कशन फोरम बनाया गया है जिससे आप डिस्कशन कर सकते हो। वो चौथा मैं यहाँ लिख देना, ऑनलाइन डिस्कशन, ठीक है। ये तो आप चाहे तो ऑनलाइन डिस्कशन जो है वो फोरम पे जाके वहां पर ऑनलाइन डिस्कशन करके भी जो है वो अपनी समस्याओं को या उसको जो है वो सॉल्व सॉर्ट आउट कर सकते हैं। इस प्रकार इन उद्देश्यों से या ये चार उद्देश्यों को पूरा करने के लिए स्वयं नाम का जो है वो पोर्टल काम करता है। बाकी अगले उसमें जो है वो और जब भी पढ़ाऊंगा तो उसमें उसके बारे में और भी चीजें जो है वो बताऊंगा, ठीक है। अभी के लिए इतना इसमें है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, देखते हैं अगला क्या क्वेश्चन हमसे कहता है। अगला क्वेश्चन है, दिसंबर 2022 में श्री हंसराज गंगाराम अहीर को निम्न में से किस संस्था का अध्यक्ष नियुक्त किया गया। अब ये प्रश्न मैंने क्यों लिया ये समझिए। इस प्रश्न को पढ़ते समय, अभी मैं एक आंसर क्यों नहीं बोल रहा हूं, इस प्रश्न को पढ़ते समय अपने आप से तर्क करिए, क्या इस प्रश्न का उत्तर आपको पता है? अगर नहीं है तो क्यों पता नहीं है? इससे सिद्ध है कहीं ना कहीं न्यूज़पेपर से अपडेट नहीं है। एक वीडियो अभी डालूंगा मैं आपको कल, आप सब लोग उसको देखिए जरूर, न्यूज़पेपर्स कैसे पढ़ें, ठीक है, जितने भी लोग इसको देखें। मैं आपको प्रॉमिस करता हूं न्यूज़पेपर पढ़ना सीखिए आप, क्योंकि हमें सही तरीके से न्यूज़पेपर पढ़ना ही नहीं आता पहली चीज तो। तो ये क्वेश्चन करंट से जुड़ा हुआ है और आपके सिलेबस से जुड़ा हुआ है, तो इसका आंसर है राष्ट्रीय अन्य पिछड़ा वर्ग आयोग, है ना, ये ध्यान रखिए, यानी नेशनल बैकवर्ड क्लास कमीशन जो है वो उससे जुड़ा हुआ है। तो अब इसमें क्या समझाऊं, इससे पहले वाले वीडियो में मैं जो है वो national commission for backward classes के बारे में बहुत अच्छे से जो है वो अच्छे से बता चुका हूं। तो वो तो अपने को पता है कि national commission for backward classes जो है वो कैसे बना। पहले सबसे पहले 1993 में सरकार ने उसको बनाया, एक बकायदा वैधानिक तरीके से, है ना, स्टेट्यूटरी एक्ट के तहत बनाया, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन में कोई जो है उसके बारे में प्रोविजन नहीं था। फिर सरकार को लगा कि नहीं यार, देश में बैकवर्ड क्लास यानी ओबीसी की आबादी अच्छी खासी है, इसका भी एक प्रिविलेज लाभ उठाना चाहिए। तो फिर 102वां संविधान संशोधन अधिनियम लेकर आए सरकार, 102nd कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, और बकायदा कॉन्स्टिट्यूशन में एक नया आर्टिकल इंसर्ट किया गया 338 बी। 338 में national commission for schedule caste, फिर शेड्यूल ट्राइब आ गया 338 ए में, फिर 338 बी, और फिर उसके बाद जो है वो बकायदा एक ये कॉन्स्टिट्यूशनल कमीशन है आज की स्थिति में, तो कॉन्स्टिट्यूशनल कमीशन की भूमिका आपके अंदर। लेकिन टेक्निकली अगर कहा जाए कि आपको ये पता होना चाहिए, दो चीजें आपको पता होना चाहिए। पहला कि इस तरह की जितने भी सिलेबस में कमीशन है, उन कमीशन के जो चेयरमैन है वो कौन है, प्लस वो कमीशन किस मिनिस्ट्री के अंदर में आ रहे हैं, ठीक है। तो जैसे मेरा नाम है वीरेंद्र, तो इस ये जो national commission for schedule caste है तो मिनिस्ट्री ऑफ सोशल जस्टिस से जुड़ा हुआ है, और वीरेंद्र कुमार खटिक के हाथ में ही है अभी, तो सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय। तो अब पता चले यही क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाएगा कि सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय के मंत्री अभी कौन? तो हमने कहा यार चलो एक क्वेश्चन तो ऐसे ही याद हो जाएगा। लेकिन यहीं से है हमारे मध्य प्रदेश से, ये ध्यान रखिएगा, कोई पूछेगा ना कि कहाँ से हैं, तो ये जो सागर है, कोई एमपी का बच्चा होगा इस क्लास में, तो सागर एमपी के ही हो आप सब, तो सागर से है वीरेंद्र कुमार खटीक, है ना, और वो इस समय मिनिस्ट्री ऑफ सोशल जस्टिस देखते हैं, सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय। तो अब बुनियादी बात तो अपने दिमाग में आ गई ना कि प्रश्न का नेचर क्या होगा, कैसे पूछेगा। यहाँ चलिए, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के किस अध्याय चैप्टर में ड्रॉप आउट बच्चों की संख्या को कम करने के लिए उठाए जाने वाले कदमों का प्रावधान है? यानी बेसिक क्या बोल रहा है भाई, आपको मालूम है कि जब राष्ट्रीय शिक्षा नीति बनाई गई तो राष्ट्रीय शिक्षा नीति को उन्होंने क्या करा, चार पार्ट्स में डिवाइड कर दिया और टोटल उसमें चैप्टर कर दिए सत्ताईस। ये तो सबको मालूम होगा, जिन्हें पुराने वीडियो देखेंगे बहुत विस्तार से समझाया कि उसके अंदर अगर अपन पार्ट की बात करें तो फोर है, और अगर अपन अध्याय यानी चैप्टर की बात करें तो वो सत्ताईस है। तो उनमें जो मतलब ड्रॉप आउट जो स्टूडेंट्स हैं, ड्रॉप आउट स्टूडेंट के लिए चैप्टर थ्री में प्रोविजन है। एक तो आंसर ये। अब ये ड्रॉप आउट होता क्या है, जैसे मान के चलो आप जैसे समझो, आप बारहवीं में हो अभी, फिर बारहवीं के बाद कोई परिस्थिति आई है, पढ़ नहीं पाए, तो इस स्थिति को अपन बोलते हैं ड्रॉप आउट, यानी अपन ने क्यों पढ़ाई छोड़ दी। तो होता क्या है भारत के अंदर कि प्राइमरी लेवल पर सबसे ज्यादा बच्चे पढ़ते हैं, मिडिल आते हुए उनकी संख्या और कम हो जाती है, हाई स्कूल में और कम हो जाती है, हायर सेकेंडरी में और कम हो जाती है, और हायर एजुकेशन में तो सबसे कम हो जाती है। ड्रॉप आउट रेट बढ़ता जाता है। क्यों बढ़ रहा है यहाँ पर? और इस ड्रॉप आउट रेट को हमको उतना ही लाना है जितना ग्लोबलाइज्ड, ग्लोबल लेवल पर है। उसके लिए हमें तर्क ढूंढने पड़ेंगे, कारण ढूंढना पड़ेगा। वो सब जो है वो इससे पहले कभी इस विषय के ऊपर कभी किसी का ध्यान गया है। इस शिक्षा नीति में जो चैप्टर तीन है उसमें एक नहीं, उसके अंदर चार सात अलग अलग हिस्से हैं, three point one, three point two, three point three, three point four ऐसे करते करते, जिसमें ये बताया गया कि भैया क्यों ड्रॉप आउट रेट बढ़, उस ड्रॉप आउट रेट को हम कैसे काम कर, कम करेंगे, क्या तरीके अपनाएंगे, क्या सब कुछ होगा, वो सब उसके अंदर डला। उतना तो अंदर नहीं पूछेगा, लेकिन फिर भी मुझे लगता है कि आपको जो है वो ये पता होना चाहिए। जैसे उसमें ये बताया गया है कि भाई जो सोशली जो बैकवर्ड क्लास कम्युनिटी है, ठीक है, यानी सामाजिक रूप से जो वंचित वर्ग जो होते हैं, उनमें ड्रॉप आउट रेट ज्यादा है, उनको अपन कैसे जो है वो कम करेंगे, क्या तरीका अपनाएंगे, ये सब चीजें भी इसके अंदर दी गई। तो ऐसे आप कम से कम एक छोटे छोटे क्वेश्चंस खुद भी तैयार कर सकते हैं, ये याद रखिए। भारत में किस वर्ष पहली बार महिला सशक्तिकरण की दिशा में केंद्र सरकार द्वारा जेंडर आधारित बजट या जेंडर बेस्ड बजट या लिंग आधारित बजट लाया गया? दो हज़ार एक दो, दो हज़ार पाँच छह, दो हज़ार ग्यारह बारह, दो हज़ार चौदह पंद्रह। तो आंसर तो पहले मैं बता दूं दो हज़ार पाँच छह। ये है क्या समझ लो, जब बजट बनाया जाता था तो उसमें महिलाओं के लिए कोई अलग से स्कीम नहीं होती थी, सबकी स्कीम में ही महिलाओं की स्कीम होती थी। तो देश में लगा कि यार एक तो हमारा जो सेक्स रेशो है वो सबसे ज्यादा समस्या का विषय, ठीक है। दूसरा अगर कहा जाए महिलाओं के मुद्दे जो है वो समाज की मुख्य धारा से जुड़ नहीं पा रहे। तीसरा, हम वुमन एम्पावरमेंट यानी महिला सशक्तिकरण से उसको सोसाइटी की मेन स्ट्रीम में नहीं जोड़ पा रहे। आज महिलाएं आगे तो बढ़ रही हैं लेकिन उनको मुख्य धारा से जोड़ना आज भी चैलेंजिंग है। आप सोचो आज भी अगर अपन टेक्निकली अगर देखा जाए कि राज्य विधानसभाओं में, संसद में, ठीक है, और अन्य इंस्टीट्यूशंस में महिलाओं की भागीदारी कितनी। सुप्रीम कोर्ट में आप बताओ आज तक के इतिहास में कोई महिला सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस बन पाई? नहीं बन पाई। क्यों नहीं बन पाई? हम कारण क्यों नहीं ढूंढ पाते इनके? सरकार को लगा कि यार महिलाओं के लिए अलग से काम करना पड़ेगा ना, उनके लिए अलग से, जैसे एजुकेशन है, हेल्थ है, सैनिटेशन है, उनके लिए अलग से फंड करो, जैसे जननी सुरक्षा योजना, बालिका सुरक्षा योजना, ठीक है, प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना, या हमारे मध्य प्रदेश में लाडली लक्ष्मी योजना, ठीक है, यहाँ ये सबको आपको बजट में क्या करना पड़ेगा, अलग से इसके लिए एक जगह करना पड़ेगी और एक सेपरेट बजट बनाना पड़ेगा जिसको अपन बोलेंगे जेंडर बजट। तो जेंडर यानी लिंग आधारित बजट, ये 2005-6 में, जैसे ऐसे समझ लो लास्ट ईयर 2022-23 का मध्य प्रदेश का जो बजट था उसमें एक यूनिक इनिशिएटिव हुआ, ठीक है, चाइल्ड बजट, याद होगा यहाँ पर अगर कहा जाए कि हमने जो है वो चाइल्ड बजट लेकर आए थे, तो ये 2022-23 में हम लेकर आए थे। इस बार अब कुछ और, अभी मैं बजट के ऊपर एक वीडियो बनाऊंगा, आप जरूर देखिएगा और मजेदार वीडियो होगा और आपको एग्जाम में, हर एग्जाम में बहुत हेल्पफुल होगी। जिस दिन बजट प्रेजेंट होगा उसके जस्ट दूसरे दिन वो वीडियो मैं आप लोगों के लिए लेके आऊंगा और विश्वास है कि आपको बहुत हेल्पफुल होगा एग्जाम में सभी को। तो उसको ध्यान से, बस अभी आज ही मैंने बोल दिया है कि बनेगा तो उसको देखिएगा। तो ऐसे 2005-6 में ये बजट जो है वो इंट्रोड्यूस किया गया, ये अपने को याद रखना। मनमोहन सिंह सरकार थी उस समय भारत के अंदर, बेसिक है 2004 से 14 सबको ही पता होता है कि मनमोहन सिंह देश के प्रधानमंत्री थे, ठीक है, तो वो मुझे ज्यादा बताने की जरूरत नहीं है। संविधान के किस अनुच्छेद में धन विधेयक के संबंध में विशेष प्रक्रिया का वर्णन है? अब यहाँ क्वेश्चन क्यों मैंने, आप कहोगे सर ये तो बेसिक क्वेश्चन है, क्यों ले लिया? तो इसमें आप ध्यान से देखो कि ज्यादातर इस तरह के जो क्वेश्चंस होते हैं उन क्वेश्चंस में बच्चे का दिमाग एक तो वो 110 पे जाता है क्योंकि उसको मनी बिल इतना दिमाग में सेट कर दिया गया है 110 110 110, तो उसका आंसर तो वहीं चलता है, लेकिन ये 109 में है। पहले तो समझो एक्चुअल क्या है कि जब हम कॉन्स्टिट्यूशन को पढ़ते हैं तो कॉन्स्टिट्यूशन में क्या करा गया कि जो विधायी प्रक्रिया होगी, यानी यानी जो हमारी लेजिस्लेटिव जो प्रोसेस होगी, वो विधायी प्रक्रिया वो कैसी होगी, तो उसके लिए मतलब कैसे जो है वो बिल आएगा। तो 107 में ये लिखा हुआ है कि भाई बिल को आप कैसे जो है वो पास कराओगे। 108 तो मोस्ट आईएमपी है, जैसे 107 में तो उन्होंने क्या लिख दिया कि भाई बिल जो लाओगे, जैसे कोई कानून बनाते हैं ना, तो कानून बनाने के लिए पहले क्या लाते हैं, बिल लाते हैं।
बिल जो है वो कन्वर्ट होता है काय में, फाइनल जाके एक्ट में, ठीक है। दोनों हाउस में उसकी तीन बार रीडिंग होती है, छह रीडिंग हो गई ना, three reading plus three reading, फिर उसके बाद प्रेसिडेंट का सिग्नेचर होता है, तब वो विधेयक अधिनियम कहलाता है। कैसे बिल एक्ट बनेगा उसकी प्रक्रिया 107 में। ज्वाइंट सिटिंग लाना है, अगर कोई विषय है जिसके ऊपर दोनों हाउस के बीच में कोई डिस्प्यूट चल रहा है और हमको जो है वो संयुक्त अधिवेशन बुलाना है, तो हम 109 में लेके आएंगे ज्वाइंट सिटिंग, एक सौ, सॉरी, <laughs> 108 में लेके आएंगे ज्वाइंट सिटिंग। 109 मैंने क्यों रखा? क्योंकि अगर ये पढ़ के नहीं गया है कोई स्टूडेंट तो ये 110 मारेगा, ठीक है, ये साफ है, ये ध्यान रखिएगा, 110 ही मारेगा। अब 109 में क्या है, देखो 110 में तो डेफिनेशन कि मनी बिल किसको कहेंगे, तो वो लोकसभा स्पीकर को अपन ने राइट दे दिया। अब क्यों लोकसभा स्पीकर को राइट दिया, अभी थोड़ी देर पहले क्या बात करी थी कि तुमने और हमने सबने किसको वोट दिया है, लोकसभा के मेंबर को वोट दिया है ना, तो हमारे वित्तीय संसाधनों की ओर जिम्मेदारी किसकी है, लोकसभा की। तो लोकसभा स्पीकर तय करेगा कि भैया धन विधेयक में किसको रखा जाएगा, यानी जितने भी टैक्स लगाते हैं, हटाते हैं, कम करते हैं, वो सब धन विधेयक का ही हिस्सा होते हैं, यानी मनी फाइनेंस बिल के साथ। अब 109 में क्या है ये समझो। 109 में धन विधेयक से संबंधित विशेष प्रक्रिया है, मतलब उसमें साफ लिखा हुआ है कि धन विधेयक में हम केवल लोकसभा को ही पावर देंगे। उसमें एक बड़ी अच्छी बात लिखी है जो आपको काम किया, आपने पढ़ी सबने होगी लेकिन इसका क्लॉज कभी किसी ने ध्यान नहीं दिया होगा, 109(2 कि जब लोकसभा से वो बिल पास हो जाएगा, धन विधेयक लोकसभा से जब पास हो जाएगा तो राज्यसभा में उसको भेजेंगे रिकमेंडेशन के लिए। राज्यसभा के पास 14 दिन का टाइम, या तो वो उसको पास कर दे, ठीक है, या उसमें अपनी रिकमेंडेशन दे दे या लौटा दे, कुछ भी करेगी। यहां पर अगर कहा जाए 109(2 यानी 109 क्लॉज 2 में बड़े बड़े अक्षर में ये लिख दिया उनने कि भैया राज्यसभा की कोई भी सिफारिश या रिकमेंडेशन स्वीकार करना या ना करना ये केवल और केवल लोकसभा के ऊपर, ठीक है। जैसे तुम्हारे घर में होता है ना कि तुम रिकमेंडेशन तो बहुत देते हो पर पापा के हाथ में कि उसको जो है, तो हाँ ये 102 कि जब भी होगा तो ये जो रिकमेंडेशंस हैं उस रिकमेंडेशंस को एक्सेप्ट करना और रिजेक्ट करना, उस पे सभी पावर लोकसभा को जो है दे दिए गए। इसीलिए 109 मोस्ट का ऊपर वाला आईएमपी है क्लॉज 2 इसका, ये आएगा आपको सिलेबस में तो है, सबको मालूम है, फाइनेंस का बहुत बड़ा टॉपिक है आपको, तो वहां भी आपको जो है, और ये यूपीएससी MPPSC में भी आ सकता है, ध्यान रखिएगा। ऐसा नहीं है कि यहीं आएगा आपको, सिविल सर्विस के किसी भी एग्जाम में ऐसे क्वेश्चंस और क्लॉज जो आजकल पूछने लगे हैं। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, उच्चतर शिक्षा विभाग द्वारा यानी हायर एजुकेशन द्वारा दूरस्थ शिक्षा, रिमोट जो एजुकेशन है, को बढ़ावा देने के लिए साक्षात वन स्टॉप एजुकेशन पोर्टल की शुरुआत किस वर्ष जो है वो की गई? 2002, 2004, 2006, 2011। तो पहले तो मैं इसका आंसर बता दूं, इसका आंसर है 2006, ये ध्यान रखिएगा। एक्चुअल भारत सरकार ने 30 अक्टूबर 2006 को ये पोर्टल आरंभ किया था। उस समय मनमोहन सिंह देश के प्रधानमंत्री थे। उनका उद्देश्य ये था कि ऐसे बच्चे जो मतलब सीधे स्कूल नहीं जा सकते, तो उनको हम जैसे रिमोट एजुकेशन है कि भैया अब जहाँ है वहीं से हम जो है वो उनको एजुकेशन से जो है जोड़ें, तो उसके लिए कई इंस्टीट्यूशंस उन्होंने बीच में जो है वो उनको लिया और उन इंस्टीट्यूशंस के माध्यम से आप ओपन एजुकेशन पे कौन काम करते हैं, जब ये 30 अक्टूबर को, यहाँ लिख दे रहा हूँ, 2006 को इंट्रोड्यूस हुआ, तो उन्होंने कहा कि यार ओपन इंस्टीट्यूशन पे जो इंस्टीट्यूशन हमारे यहाँ काम कर रहे हैं वो जो है वो अगर कहा जाए ये साक्षात जो है वो स्कीम को जो है वो लेकर आए। तो यहाँ पर जैसे ओपन अब कौन कौन होंगे, तो कुछ तो आपको पता ही होंगे, जैसे सिंपल सी लॉजिक है। सबसे पहले तो आप स्कूल एजुकेशन में जाओगे तो हिंदुस्तान में सबसे बड़ा कौन है, एनआईओएस, सबसे बड़ा इंस्टीट्यूशन स्कूल एजुकेशन पे ओपन। ग्यारहवीं बारहवीं की अच्छी बुक पढ़ना हो यूपीएससी MPPSC सबके लिए सब्जेक्टिव, ठीक है, जनरल नॉलेज भी नहीं सब्जेक्टिव, तो एनआईओएस के पोर्टल से डाउनलोड कर लेना। दूसरा अगर कहा जाए कि आपको फ्री बुक्स अगर डाउनलोड करना है तो एनसीईआरटी को ले लो आप, ठीक है, हालांकि ये ओपन एजुकेशन नहीं चलाता, ये ओपन है, ये ओपन नहीं, लेकिन इसको ले लो। तीसरा ऑलमोस्ट रटा ही होगा इग्नू। तो इनकी सहायता से जैसे इग्नू है, केंद्रीय विश्वविद्यालय समिति है, एनसीईआरटी है, एनआईओएस है, इन सब के सहयोग से इसको सरकार ने क्या करा, चला, चालू किया। और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी इसको जो है वो प्रमोट किया जाता है। आपको शायद ना मालूम होगा, ये पोर्टल कनेक्ट भी है कॉमनवेल्थ ऑफ लर्निंग से, सीओएल के साथ, ठीक है। यानी डिस्ट्रिक्ट लर्निंग में आपको मालूम है कि सबसे बड़ा इंस्टीट्यूशन अभी कौन है कॉमनवेल्थ कंट्री में, सीओएल है, Commonwealth of Learning. State open universities हैं, जैसे मध्य प्रदेश में भोज यूनिवर्सिटी है, इन सबको इसमें क्या करा उन्होंने, कनेक्ट कर लिया। कैसे, देखो सरलता से, स्कूल लेवल पर किसको कनेक्ट किया, एनआईओएस को। यूनिवर्सिटी लेवल पर सेंट्रल यूनिवर्सिटी में इग्नू को कनेक्ट किया है ना, Indira Gandhi National Open University. State open university जिनको एसओयू कहा जाता है, जैसे हमारे मध्य प्रदेश में किसको कनेक्ट किया होगा, भोज यूनिवर्सिटी को। और ग्लोबलाइज करने के लिए कॉमनवेल्थ कंट्री में किसको, किसके साथ इसको लिंक किया होगा, कॉमनवेल्थ ऑफ लर्निंग। ऐसे डिस्टेंस लर्निंग पोर्टल से जो कंटेंट है उसको कैसे हम लेकर आए, प्रक्रिया आगे बढ़ाए। हालांकि अब तो ये ठंडे बस्ते में चला गया, क्योंकि कोई भी नई सरकार आती है तो पुरानी योजनाओं को ठंडे बस्ते में जरूर डाल देती है, पर ठीक है, आपको ये पता होना चाहिए।
उच्च शिक्षा में स्वायत्तता, ठीक है, ऑटोनॉमी निहित है। वित्त पोषण, अरे फाइनेंसिंग तो कोई भी कर देगा, उससे उसका ऑटोनोमस थोड़ी होगा कि खुद डिसीजन ले ले। डिसीजन का क्या मतलब होता है? डिसीजन मतलब होता है कि वो अपने पेपर खुद बनाए। आज अगर आप MPPSC को ऑटोनोमस बनाओगे तो उसको ये तय करने का अधिकार दो ना कि यार वो अपने पेपर सेट करे, ठीक है, उसका जो है वो असेसमेंट खुद करे। ये तो हमेशा स्वायत्तता का मतलब होता है कि जो पाठ्यक्रम होता है, पेपर होते हैं, ठीक है, कब एग्जाम कंडक्ट किया जाना है, किस तरह से एग्जाम कंडक्ट किया जाना है, एग्जाम की प्रक्रिया क्या होगी, कितने स्टेज में एग्जाम होगा, ये हायर एजुकेशन के अंदर ऑटोनोमस स्टेटस होती है। फाइनेंशियली ऑटोनोमस नहीं होता कि फाइनेंशियली आपने फंड कर दिया कि भैया वो खुद अपना फंड जुटाए, वैसे तो फिर अभी ऐसे समझो, इसको ऑटोनोमस को समझो, सभी प्राइवेट स्कूलों में पढ़ो, प्राइवेट स्कूल के पास खुद का ही फंड आता है ना, लेकिन दसवीं और बारहवीं के पेपर क्या खुद बना लेगा? नहीं बनाएगा, बोर्ड से ही कराना पड़ेगा यहाँ पर, ठीक है। प्राइवेट यूनिवर्सिटी ले लो, प्राइवेट यूनिवर्सिटीज में देखो या प्राइवेट कॉलेजों में देखो, खुद ही फंड इरेज कर रहे हैं ना, खुद का ही एडमिनिस्ट्रेशन है। लेकिन अभी जैसे मैं हूं, मैंने एक कोर्स किया था कैरियर कॉलेज से भोपाल से, तो कैरियर कॉलेज तो प्राइवेट है, यानी वित्त पोषण उसका खुद हो रहा है, एडमिनिस्ट्रेशन उसका खुद है, पॉलिसी उसने खुद मे, मे, मेकिंग करी, पर पेपर मैंने कहाँ जाके दिए? बीयू में दिए, बरकतुल्ला यूनिवर्सिटी। यानी अगर कहा जाए पाठ्यक्रम पेपर ये तो वो करेगा ना, तो उच्च शिक्षा की स्वायत्तता तो वही है। तो ये इस तरह से लिंक करके आपको याद रखना है, ठीक है। मुझे लगता है कि समझ पड़ गया होगा क्या कहना चाह रहा हूं। सीपीजीआरएमएस किस मंत्रालय के अंतर्गत आता है? ये क्वेश्चन बहुत कॉमन है, ऑलमोस्ट इस क्लास में सबको पता है कि centralise public grievance redressal monitoring system, CPGRMS इसको कहते हैं। और ये सिस्टम जब इंट्रोड्यूस करा भारत सरकार ने, तो इसको किस मिनिस्ट्री में डाला? इसमें ज्यादातर बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं इनमें। गृह मंत्रालय, ये तो कोई मिनिस्ट्री ही नहीं है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, इसमें नहीं आएगा। अब जो तुक्का मारेगा वो शिक्षा मंत्रालय भी मार देगा, क्योंकि जब उसको फुल फॉर्म ही नहीं मालूम होगा तो वो सोचेगा अपन एजुकेशन वाला पेपर दे रहे हैं, तो गड़बड़ हो जाएगा। तो इसमें आती है ministry of personnel public grievance and pension. ध्यान समझो, एक तो ये मिनिस्ट्री सीधे पीएम के अंडर में, और ये रिपोर्ट करती है पीएमओ को, प्राइम मिनिस्टर ऑफिसर को। आपने ऑफिस यूपीएससी का नाम सुना, एसएससी का नाम सुना, सीबीआई का नाम सुना, ये जितने नाम आप लोगों ने सुने हैं ये सब कार्मिक लोक शिकायत एवं पेंशन मंत्रालय के अधीन ही हैं, ये याद रखना। तो कैसे लोक शिकायत को, पब्लिक ग्रीवियंस मतलब लोक शिकायत को हम दूर करें, उसको कैसे कम करें, उसके लिए पब्लिक ग्रीवियंस रेड्रेसल सिस्टम के तहत, मॉनिटरिंग सिस्टम के तहत 2007 में एक पूरा के पूरा प्रोग्राम जो है वो इंट्रोड्यूस हुआ, ठीक है, डिपार्टमेंट ऑफ एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म और पब्लिक ग्रीवियंस है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, ये मिनिस्ट्री नहीं है। यहाँ पर अगर मैं इसको कट करके कर दूं, आंसर तो ये हो गया ये वाला, लेकिन ये जो है जिसके जिस विभाग के अंतर्गत आता है उस विभाग का नाम है department of administrative reform and public grievance, यहाँ मैं लिख दे रहा हूं।
ठीक है, प्रधानमंत्री, पीएमओ, मिनिस्ट्री क्या हो गई, ministry of personnel and public grievance and pension. फिर जस्ट उसके नीचे जो है वो कहाँ चले गए, department of administrative reform and public grievance, उसके अधीन जो है वो इसको देखते हैं। और हमेशा ये मैंने जितना भी आज तक देखा है प्रधानमंत्री जी के हाथ में ही रहा है, और अभी तो सीबीआई जैसे इंस्टीट्यूशन भी इसी के अंडर में है, ये ध्यान रखिए, है ना। तो आई गया होगा। शिक्षा मंत्रालय के अंतर्गत आने वाले उच्च शिक्षा विभाग में निम्न में से कौन सा संस्थान नहीं आता? Council of architecture, central institute of education technology, Indian council of historical research, Indian council of philosophical research. अब समझो ये है क्या जो मैं बताने की कोशिश कर रहा हूं, उसको समझना। टेक्निकली जो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन है यानी शिक्षा मंत्रालय है, उसके यहां मैं लिख दे रहा हूं, जैसे यहां पर मैंने क्या लिख दिया, इतना लिख दूं तो चल जाएगा, चलो पूरे लिख दे रहा हूं, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन। तो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के अंदर क्या है, दो डिपार्टमेंट का। एक डिपार्टमेंट है स्कूल एजुकेशन एंड लिटरेसी, है ना, यहां लिख दे रहा हूं स्कूल एजुकेशन एंड लिटरेसी, ठीक है, स्कूल शिक्षा और साक्षरता, हिंदी में स्कूल शिक्षा और साक्षरता। दूसरा है हायर एजुकेशन, यहां लिखते रहो, ठीक है। इनके अंदर अलग अलग इंस्टीट्यूशंस काम करते हैं। जैसे अगर कहा जाए हायर एजुकेशन, तो हायर एजुकेशन के अंदर आपको मालूम ही होगा, ठीक है, अब कौन कौन काम करेंगे। जैसे हायर एजुकेशन के अंदर मैं यहाँ लिख देता हूँ ए आई सी टी ई तो आएगा ही आएगा, ठीक है। आपने यूजीसी का नाम सुना होगा तो यूजीसी भी हायर एजुकेशन के अंतर्गत आएगा। ये Indian council of philosophical research, ये आई सी पी आर जो है वो ये भी इसके अंतर्गत जो है वो आएगा, ठीक है। Indian council of historical research जो है वो यानी आई सी एच आर जो है वो भी इसके अंतर्गत आएगा। ये जितने भी अगर कहा जाए, काउंसिल ऑफ आर्किटेक्चर, स्कूल में थोड़ी कराओगे आर्किटेक्चर का काम, ठीक है, C O A council of architecture भी इसके अंतर्गत आएगा, ठीक है। और भी हैं जैसे आ, क्या नाम है उसका, एक और है ना, Indian council of social science research, Indian या लिख देता हूँ, इंडियन क्या बनेगा, Indian council of social science research, I C S S R, Indian council of social science, हाँ यही बनेगा। <laughs> कई बार क्या होता है बहुत बहुत दिन में सुने रहते हैं तो कंफ्यूजन हो जाता है। तो आ, ये एक तो ये हो गया हायर एजुकेशन। ये सब जो है वो उच्च शिक्षा के लिए काम कर रहे हैं और मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन को रिपोर्ट कर रहे हैं। अब स्कूल एजुकेशन में, स्कूल एजुकेशन में ढेर सारे इंस्टीट्यूशन है, कम से कम मैं दो तीन बता देता हूँ। जैसे इस क्लास में सबको मालूम होगा केंद्रीय विद्यालय संस्थान, सबको जो है वो अगर कहा जाए, सॉरी संस्थान निकल गया, संगठन, सबको जो है वो अगर कहा जाए पता होगा, जिसको केवीएस कहा जाता है, वो इसके अंतर्गत आएगा। दूसरा सीआईईटी जो है वो स्कूल के अंतर्गत आएगा, ये भी आपको याद रखना। सीबीएसई, जैसे यहां पर अगर मैं कुछ लिख दूं, सीबीएसई तो सुना ही होगा, एनसीईआरटी सुना ही होगा, सीआईईटी सुना ही होगा, ठीक है, केंद्रीय विद्यालय यहाँ पर अगर कहा जाए जो संगठन है, यहाँ पर केंद्रीय की जगह के की जगह सी लिखा गया, केंद्रीय विद्यालय, यहाँ पर ये सब जो है वो इसके अंतर्गत आएंगे। एक और आता है वो क्या बोलते हैं टीचर्स ट्रेनिंग के लिए एनसीटी, ठीक है, national council of teachers education, NCT बहुत फेमस है। ऐसे और भी, अब देखो पूरे तो नहीं बता पाऊंगा, और भी है जैसे एनआईओएस है ना, national institute of open schooling, अभी मैंने बताया था, ये सब जो है वो इसके अंतर्गत है। तो ये हमारे दिमाग में आ गया कि यार ये इंस्टीट्यूशंस इसके अंदर जो है वो काम कर रहे हैं, तो इनमें से कोई क्वेश्चन जो है वो बन जाएगा, ठीक है। पेपर तो आपका जो पढ़ा रहे हैं उसी से बाहर नहीं आने देंगे, चिंता मत करना। एमपी काउंसिल ऑफ साइंस, अगला प्रश्न है, MP council of science technology service rule 2013 के तहत महानिदेशक एवं वैज्ञानिक सलाहकार मध्य प्रदेश शासन के वेतनमान और सेवा शर्त निम्न में से किस एक पद के समान होंगे। एग्जैक्टली जब ये आ, रूल बनाया गया तो इसमें प्रोविजन किए गए, तो इस प्रोविजन में उन्होंने यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर, ये ध्यान रखिएगा कुलपति के आगे यहाँ वाइस लगा दीजिए, ठीक है, ये काले से लगा दूं तो कंफ्यूजन नहीं होगा, यहाँ ये वाइस, ये वाइस चांसलर है। तो यूनिवर्सिटी देखो चांसलर के समान तो हो ही नहीं सकते ना यार, राज्यपाल के बराबर थोड़ी रखोगे ना, राज्यपाल तो बहुत बड़ी चीज है। अब कुल सचिव इतना बड़ा पद नहीं है कि जो है वो अगर कहा जाए कि किसी हेड के बराबर, यानी महानिदेशक डायरेक्टर जनरल लेवल के पोस्ट को उसको जो है, तो इसमें उन्होंने क्या करा कि ये कह दिया कि जो भी उसकी सैलरी होगी, जो भी सर्विस कंडीशंस होंगी, सेवा शर्तें होंगी, ठीक है, मतलब कैसे उसकी अपॉइंटमेंट होगी, जैसे इसमें साफ लिखा है कि भाई जैसे कुलपति की अपॉइंटमेंट स्टेट गवर्नमेंट करती है, तो यहाँ भी अगर कहा जाए कि कुलपति की जो अपॉइंटमेंट होगी वो कैसे स्टेट गवर्नमेंट जो है वो मतलब इसकी अपॉइंटमेंट कैसे स्टेट गवर्नमेंट करेगी, वो सब चीजें इसमें नहीं, और ये टॉपिक में है आपके, इसलिए आ सकता है। तो इस तरह से ये लगभग 20 क्वेश्चन मैंने, लगभग क्या 20 क्वेश्चन मैंने आज कराए आपको, और इसमें दो चीजें आपको मैंने बताई कि आपको ये देखना है कि यार करंट के जो 4-5 क्वेश्चन थे वो आपसे कितने आपको याद थे। जैसे मैंने आपसे पूछा कि पब्लिक अकाउंट कमेटी के अभी जो है चेयरमैन का नाम बताओ, तो आपको पता था कि नहीं पता था, या हंसराज गंगाराम अहीर अभी किस इंस्टीट्यूशन के चेयरमैन अपॉइंट हुए तो आपको पता था या नहीं पता था, या बजट में कितना प्रावधान था ये पता था या नहीं पता था। ऐसे क्वेश्चंस के आंसर आपको ढूंढना है। या पारुल यूनिवर्सिटी वाला अभी जो हुआ है वो पता था या नहीं पता, इन सब के प्रश्न के उत्तर आपको ढूंढना। तो बहुत बहुत धन्यवाद। अभी आपको और ऐसे वीडियो मिलते भी जाएंगे। इसकी आंसर फाइल आप ऐप से डाउनलोड कर सकते हैं। प्लस अगर आप में से किसी को लगता है कि वीडियो लेक्चर भी आपको चाहिए तो एक्चुअल इसका एक बैच बनाया था मैंने, और उसमें 50 क्लासेस हैं पार्ट बी की, और लगभग 60-70 क्लासेस पार्ट ए की हैं। वो पार्ट ए की तो मैंने पढ़ाई नहीं थी, पार्ट बी का पढ़ाया था, पार्ट ए का रिकॉर्डेड दिया था मैंने पुराना MPPSC का।
तो वो एक अवेलेबल है और उसमें आपको टेस्ट भी मिल जाएंगे, हेल्दी टेस्ट मिलेंगे और तीस टेस्ट मिलेंगे उसमें। उसकी फीस भी बहुत नॉमिनल है, टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड अभी डिस्काउंट पे चल रही है, ठीक है। तो अगर आप में से किसी को अगर लग रहा है करना है तो वो आप ज्वाइन कर सकते हो, अगर किसी का मूड है तो, तो मुझे कोऑर्डिनेट कर सकता है, मेरा नंबर इसी पे है, ऐप के ऊपर जाके मुझसे कोऑर्डिनेट कर सकता है, जो भी आपका मन करे। बाकी वो सेकेंडरी थिंग है, आपकी इच्छा के ऊपर निर्भर है। यहाँ मैं आपके साथ हूँ, आप निश्चिंत रहिए। जो आपको अभी मैंने दिया है ये ये ऐसी सीरीज आपको मिलती रहेंगी। बस ये है कि हर एक क्वेश्चन को डिस्क्रिप्टिव लिखिए, जितना मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ उसके हर एक पहलू को लिखने की कोशिश करिए, तो आपको एग्जाम में काफी हेल्प होगी। बहुत धन्यवाद। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बड़ा अनुरोध है कि चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और जो पिछले दस वीडियो हैं वो अच्छे से देख लीजिएगा, ठीक है। उन दस वीडियो के डिस्क्रिप्शन जरूर देखिए। क्यों? क्योंकि जब वीडियो बनाए गए हैं उसके बाद कई अमेंडमेंट हो गए। जैसे सपोज मान के चलो हमने सितंबर में कोई वीडियो बनाया और उसमें सेंट्रल यूनिवर्सिटी 54 है, अब पता चले 56 हो गई, तो हम डिस्क्रिप्शन में नीचे लिख देते हैं कि यार ये चीज अब अमेंड हो गई है। जैसे भंडार क्रय नियम 2015, उसमें 15 के वीडियो में 15 के हिसाब से अब सरकार ने अभी अमेंड कर दिया, तो हम उसमें लिख देंगे कि यार ये चीज पहले इतनी थी अब इतनी संशोधित हो गई, तो उसकी व्याख्या जरूर देखिए। सभी लोग जिनने पहले वो 10 वीडियो देख लिए हैं वो भी समय समय पर व्याख्या एग्जाम के पहले जरूर देख के जाइएगा उसकी कि, कि क्या उसमें सुधार अगर कुछ किया है सरकार ने तो हमने उसमें अमेंड किया कि नहीं किया, ठीक है। चलिए, बहुत शुक्रिया, धन्यवाद। अपने फ्रेंड्स को भी शेयर कीजिए चैनल, और आपके कमेंट बहुत पॉजिटिव होते हैं सबको, इसके लिए तो मेरा मतलब दिल से आभार है आपको कि इतना सकारात्मकता के साथ लोग मुझसे जुड़े हुए हैं। बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका। ईश्वर करे कि आप सबको सफलता मिले और अच्छी ऊंचाइयों तक आप जो है वो जाएं।